है जो इसको ना हमें एक तरफ से देखना सिखाया गया है और जो देखना सिखाया गया है और उसों निगेटिव देखने में जो बल मिलता है वो बावा साब की आगरे की कुटिशन से मिलता है कि बावा साब ने कहा था कि पड़े लिखों ने धोका दिया है तो सब के माइंड ऐसे ही मेक अप हो गए कि हमें पड़े लिखे लोगों तो सभी तरफ से लगता है जैसे पड़े लिखे लोगों ने धोका दिया है और यह अफसर आनी रहे हैं अफसर आते नहीं है दरसल ऐसा नहीं है अगर आप भारत के बागी मुवमेंट में देखेंगे और अपने मुवमेंट में देखेंगे तो आप यह पाइंगे कि हम सबसे ज्यादा संख्या में पड़े लिखे लोग है जो मुवम them को चला रहे हैं जो दिक्कत जो हम नहीं देख पा हैं वो दिक्कत में देखनी है क्या है क्योंकि 70 साल पहले साथ के साथ में हुआ हुआ होगा अभी नहीं है भारत में पड़े ले भी नहीं पारें जो दिक्कत आई और जो हम लोग नहीं देख पारें जिसको हम काउंटर नहीं करें जिसको फेस नहीं कर रहें वह सबसे बड़ी बात यह है कि यहां संग्ठन या खेमे या टुकड़े बहुँच जाता है जैसे हर राज्य के अंदर कुछ आईएस और कुछ आईपीएस और कुछ रिटायर्ट और कुछ पीसीएस हर राज्य में हैं कुछ लोगों ने तो डिटायर्मेंट भी ले लिए कुछ नौक्रिया मीं छोग दिए हैं मगर वह सारे के सारे अलग-अलग हैं अगर आप महाराश्य श्चेट में लेंगे तो महाराश्य साथ हैं जो आफसरadenट की बात चोड़ने हैं, कुछ लोगों ने इंडीवें पने आपने काम किये एन है पांसाद तो आयरेसे हैं जिनके नान टिफ सो बता सकता हूं जो अलग अलग काम कर रहे हैं उनमें एक साथ काम करने की बात ही क्योंकि उन्हा ऐसा लगता है यह क्यों कि हमारा आदनी है की पीछ चलता हे उसको लगता है यह क्शा पाइब को कहने के लिए कोई त्यार नहीं है क्योंकि सबी अपने संठन बना गर बैठे बीट है वह पढ़े लेक्रारी जो दोगों को जगाने वाल नहीं है तो हम कैसे मकाम तक पहुंचेंगे कैसे मज़ीं तक पहुंचेंगे उनको लगता है कि हम लंबी लकीर खीचेंगे हम पहुंच जाएंगे वो लंबी लकीर के चक्कर में उन्होंने हमारा सत्यानास कर दिया और उन्होंने क्या सत्यानास किया हमने अपना सत्यानास खुद कराया क्योंकि हमने उन सब को एडिस्टेंस दी है हमने उन सब को माना है माने ता दी है और हम कहते हैं उतने संख्थन आ रहे हम समय जा ते हम तो सब के साथ हैं हम इतने मूर्ड हैं कि हम सवह में नहीं आती कि संख्थन का मतलब क्या होता है अ हम रहे हैं कि जतने हमारे समाज के लगा ऊपके सबbonos करें दो नुक better ओपने सब्सक्राइब तो सबस्क्राइब, यह करें करते हैं कि लोग केären असक्ता के समय करने में सबसे लोग तो तुखेंस समझ में đến नहीं होंगे खटे नहीं होंगे तो यह सेंटेंस बदलना चाहिए जैसे एक सेंटेंस हम उठा रहे हैं बड़ी गलती से के संविधान खत्रे में इसको ठीक कर रहे हैं वह संविधान खत्रे में नहीं है हम खत्रे में हैं इसको ठीक कर लो सेंटेंस को अगर अपने energy को ये बार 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 रिलाइस कराना है बार बार उनको इसका अभास कराना है बार बार उनको ये बताना है भाई तुम गलत कर रहे हो तुम बेसक बावा साथ के नाम पर कुछ भी कर रहे हो मगर ये बावा साथ की आडिलोजी नहीं है तुम गलत कर रहे हो तुम जो बावा स साथ के टुकड़े टुकड़ों को समधन दे रहे हो बावा साथ के यह सेंटेंस और यह वाक्य जह हो बार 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 खेंगे अभी एक मीटिंग में गया था वहां एक व्यक्ति केरा जी उधर जो वीदा पीपल चलता है उसमें यह कहते हैं कि पैसे मत दो अब जो होके तुम आओगे नहीं तो पैसा हम देंगे साथ है क्योंकि तुम तलया खांधा है क्योंकि अगर वो एक दिन के लिए भी खट्टे हो जाते हैं सिर्फ एक दिन के लिए 24 घंटे लिए खट्टे हो जाते हैं तो आपकी 50% समस्या सॉल्व हो जाएगी क्योंकि बावा साब ने जो सेंटेंस कहा था कि देखो जब तक बुद्धिमान जान का जागरत लोग आगर नी बढ़ेंगे काम नी बनेगा क्योंकि उन्हीं की चिम्मधारी है और वो जागरत लोग भी हैं बुद्धिमान भी हैं पड़े लिखे भी हैं बावा साब की हर चीज़ का फायदा उठाया है तो उनको और फायदा होगा आप अफसरों से को कि भ अंगे बहुत ज्यादा है यानि हमें उनकी जितनी ज्युद्ध हैं वो तो बहुत कम हैं उनको हमारी च्चांगे यह ने चलाई लोग नयों देख करेंगे घन्यवाद दी हैं क्यों सिदिरा प्रियंबल हमशे लोग साहर को इन्वाई करो हाँ हमारे बीच अधर नियाव यीजेट खुबरागणे सर है जो की रिटाइड आयस ओफिसर है समाज कल्यान में वो कमिशनर भी थे और एक अक्टिविस्ट आयस ओफिसर हुए है और रिटाइर होने के बाद भी वो काफी बड़ा अंदूलन चलाते हैं अमेट करी विचारदारा पर उनका काफी बहुत योगदान है मैं उनसे यहां पर सभी के तरफ से मैं उनको रिक्वेस्ट करता हूं कि कुपया वो प्रियांबल का कॉंस्टिविशन के प्रियांबल का वाक्षन करे मराथी भी कर सकते हैं और इंग्लीज में भी कर सकते सर दोन करेंग भी होई थी टाइम कभी-कभी नहीं आडजस होता इसले आज मैं फिर आ रहा हूं वी द पीपल जो है यह क्यामपेंड सभीदान का चला रहे हैं मैं सारे सातियों का जैबीम करता हूं और आपने मुझे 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 दिया है मैं सभीदान का जो प्रियांब अमी भारताचे लोग, भारताचे एक सार्वभोम, समाजवादी, धर्मनिरपेक्ष, लोक्षाही, गनराज्य गढवन्याचा व त्याच्या सर्वन आगरिकास, सामाजिक, आर्थिक व राजनेतिक न्याई, विचार, अभिवेक्ति, विश्वास, स्रद्दा व उपासना य यांचे स्वात्यंत्र, दर्जाची व संदीची समानता, निश्चित पने प्राप्त करूं देन्याचा, आणि त्या सर्वान मदे व्यक्तिची प्रतिष्टा, वराष्टाची एक्ता आणि एकात्मता, यांचे आश्वासन देनारी बंदुता, प्रवर्दित करन्याचा, संकल्प पुर्वक निर्दार करून आमचा सविधान सबेद दिनांग सब्विश नमेंबर 11-11 रोजी यादवारे है सविधान अंगी कुरूत आनि अधिनीमित करून स्वताप्रत अरपन करित आहोत मैं अभी इंगलिश का है और वो भी मैं पढ़ लेता हूँ और एक अच्छी पहला है है कि अपना ग्रूप का डिसकेशन जब शुरू होता है या कोई विशह शुरू होता है तो उसको प्रियांबल पढ़के शुरू करना चाहिए थोड़ेशी जानकरी देना चाहता हूँ नीर्ध में बहुत सारे लोग अभी हम खूद हमारा सविधान फॉपंडेशन के ओर चाहर करते हम करतेे प्रियांबल पड़ते और महरस्थ में सारे सinaçãoजिक सांस्टा जो बाभाicky साथ को और सविधान पर निष्टा रखने प्रियांबल पढ़ने के बाद ही कारेकरम का शुबहराम करते हैं, जैसे कि उद्दो बंदना करते हैं तो प्रियांबल भी पढ़ते हैं और यह धीरे धीरे अभी महारास में और बाकी जगे भी उसका प्रचार प्रसार हो रहा है, तो इंग्लिश का जो प्रियांबल है, वी, the people of India, having solemnly result to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thoughts, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of individual and the unity and integrity of nation in our Constituent Assembly this 26th day of November 1949 do hereby adopt, enact and give to ourselves this constitution. Thank you, Jai Bheem. Saadu, Saadu, Saadu. Thank you very much, sir. Saadu, Saadu. Saadu, Saadu, Saadu. Anuji, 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 चाये ज़्यादा, पेरे Anuji, आप आए. Jai Bheem Namubuddhae. Jai Bheem Namubuddhae. Jai Bheem Namubuddhae, जी, बॉलिए. Thank you. वै, sir, ये जो वीदा प्यूपल है, बहुत अच्छा है. मनलब इसमें भटकने का मुझे नहीं नहीं है. Thank you. अब बढ़के आगे आया है, तो हम आज उसको पीछे करके, उसको हम अपना ले, ये वीदा प्यूपल ऐसा नहीं है. तो सबसे ये वीदा प्यूपल बनाने वाने को बहुत बहुत साधुबार, और हम इसे जुड़े हुए हैं काफी समय से, और आज हमें कहा गया है कि आप बोलिये, तो आप बताएं. बोलिये, बोलिये, जी, बोले, क्या बोलना चाहते हैं? जी, बस सर मैं यही बोलना चाहते हूं, कि संगिठन तो बहुत बने हैं, लेकिन सर बिनास बहुत ज़्यादा हो रहा है. हमें कहीं भी कुछ भी ऐसा नहीं दिख रहा है, कि हम बाबा साहब को मान तो रहे हैं, लेकिन बाबा साहब की मान नहीं रहे हैं. जो वो मुझे बता गए हैं, हम उनका दिया हुआ तो सब कुछ ले रहे हैं, लेकिन और हम समाज को जिसको कहते हैं कि पीछे ले जा रहे हैं, हमारे समाज के संगठन के लोग स्टेज पे बहुत बड़ी-बड़ी बात बोलते हैं, वो बात बोलते हैं जो मुझे नागवारा हुजरती है, और मैं बोलती हूँ कि वो आप मत बोलिये, वो बोलते हैं कि जारू अभी आप नहीं सुद्रे, तो मटकी आ जाएगी और जारू पीछे बंद जाएगी, आप कौन होते बोलने वाले, आपको ए राइट्स किसने दिया है, बाबा सहाब ने तो हमें सब हटा द दे नहीं रहे हैं, और वो बात कर रहे हैं, जो समविधान विरोधी बाते हैं, यह मुझे नागवारा गुजरती हैं, और यह पढ़े लिखे लोग, अपनी पत्नियों को नहीं लाते हैं, अगर पढ़े लिखे हैं, पत्नी हैं, बच्चे हैं, तो लाग करके उनको औरों को प्रमोट करें, आप कैसे बढ़े हैं, उनको बताएं, जो गरीब आके बैठते हैं, हम गरीबों से पैसा ले आते हैं, सब कुछ ले आते हैं, हम उनको देते क्या हैं, अगर हम सिच्छा देने लाइक हैं, हम पढ़े लिके हैं, तो हम कुछ मदद करें, मालीजे हम नहीं जा कर कि आप किसी गरीब बच्चों के लिए क्या कर रहे हैं तो हर जगे संगठन बनाई हुए तो मैं संगठन की विरोधी हुए यह दबीदा प्यूपर है मुझे इसका जो विचार धारा है आप लोग की मुझे बहुत अच्छी लगए इसकी मुझे थी प्यास थी कि कुछ ऐसा हो मुझे मिले तो मैं उस पे कुछ काम कर सकती हुए तो सर मैं यही बोलना चाह रही थी तो कानपूर से साथी जो है वो मैं वो जोना अनुजू को गुरूव में डाल ले प्रकाजी को बोलिए प्रकाजी को प्रकाजी प्रकाजी जी है क्या योगेंदर जी के साथी कौर को न है थे जी है नंबर नंबर चैट वोक में डाल देंगे नंबर जी सर जी ने मेरे पास में नंबर ओले इन का है पेसली बार बी ठीक है थेंक्यू थेंक्यू अनुजू आपके उपर एक कॉमेंट्स भी आए क्या करते है थोड़ा सी किये और पूच्छा जाए सर मैं समाज सेविका हूँ वैसे तो मैं ग्रहणी हूँ मैं इस टाइम मैंने अपने दोनों बच्टों को प्लेशडी कराके डॉप्रेट की डिग्री दिला दी है अब वो अभी बेरोजगार है और प्रियास कर रहे हैं प्रोफेसर के लिए तो सर मैं चाहते हूँ कि मैं समाज सेवा करूं जैसे हमने अपने बच्टों को बनाया है तो मैं चाहती हूं कि गरीब बच्चे जो है गरी बिर्स्तियों के बच्चे हैं तो मैं उनके पास जा करो और कर भी रही हूं जितना समय मिलता है तो मैं करती हूं अपके बार नर्वा का पास मिल्कुल खत्म हो गया जी अच्छा अगर जी लेकिन आप तो गल्ट बैठ गये बनियान में बैठे ओ अच्छा अच्छा बच्छों को पंका लगाएंगे अच्छा बच्छों को बच्छों को बठाते हो बच्छों पढ़ रहे बच्छे घी गुडिया में है बच्छों को पता होता है है मतिटिंग चलती है घी बच्छों को फूटा तब लगाएंगे लगाएंगे जब बच्चों की कि खलास आती हुद्र लगाया करो जो थोड़ा तोड़ा और दम थिल्डाइट सुच्छ फोजा नहीं कर रहे हूं नाजिद पूजा नहीं करया जी पूजा शहम नफरत आजी हमारे बाबा साब में पूजा है वैसा वारी दिल मे जरूरे जी जब तक अंतिम सास निजद तक जी जी बाबा साथ की शेवा करने कि यह था जी थोड़ा पड़े लिखा रहें किसान केती करते हैं और अबारी मिटिंग में लगातार आ रहे हैं जी इस मिटिंग में यह जोना तो कैसा लगता आपको करंबिर जी है जी हमें वह आपके विचार सुनके जी बहुत अच्छा लगता है सर जी बच्चों को बोलो पढ़ाई करें ठीक हाँ जी बच्चा को बहुत पढ़ा रहे हैं जी अप अपके लिए भी कम इसला दो आप ला क्या नामाएं काई बैटो मा переп क्यागे ईत अशमागे क्याक इस सर्मागी रहे ह। है है इस अ जी के है अदेशार कांज में वह जिए गयर जी यह पने बच्चों को लिए के करेंग कब झायरी अपने बच्चों को लिए करी करम कब होता है अजी इस तारी को बीस तारी को में लाओ बच्चों का होगा अच्छा जी इनको बाबा साब के बारे में फुल जान करी दियो सर्जी नौ बजे रोज मिलती है बैठ जाएक रोज में बच्चे बैठ देजी फिर फोना लेकि कई बच्चे जी क्या है पड़े लिखे बच्चे बच्चे अड़ पड़ा जी क्या है क्या है करें दिए जी बाबा साब कि शयावा करी यह जी गाव में पारक बुणवार रख़्ै बाबा साब नाम से जबी तौद जुड़ते हों अच्छी बाबाव साब गए जी तीन कना पर देखना पड़ी ती जिसको पर वाबाबा साब आपक बोड़े सटाँ चुक्री कर दी त कि आपने नोट मिलेंगे नहीं कहीं कि तनका मिलती है उना फरी में सेवा कर रहा हो जी अब जी गाओं में है जी हमने तो क्रियाज बाबा साब की जो के बेटी बड़ा रखी हमने अच्पेटी रुक काम होता सर जी चोटी मोठी लाइबरेरी और बनावां मना जी अच्छी अब कि बार जी शर्पाच जी उसने बहुत बड़ी अमनवार दी अच्छी बाद है अब बहुत बड़ी हमना जी अजी इस प्रिखा लिखा बंदा आए गा नी उत्से कहें लाइबरी को लेंगे जी कि अगर ये बच्चे अपने सारे स्टिक में इस आठीस्टिग में सारे पड़े जितने बच्चे इने फुल पड़े रहे जी करें गाव में और सब शे आगे निकलती है सब बच्चे अच्छा आँ जी नवबद्दा जेभीम सार जी लखभदी कैसे हो तर बढ़िया आप सुनाईया बढ़िया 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 इंच्टर जाइगे नवबद्दा है ठीको सबी समानित सातियों को सत्यावान कलकता से बोलना हुं हर्याणा का रहने वाना हुसर में सब्सक्राइब को पुछो कहां के हैं तो कहां बैटे गुजरात में बैटे अभी अभी इनको भी भुला के हम सब ने बोला हम सब एक ही घर के हम आदमी है वह वीदा पिपल और इंडिया पस इससे क्या होता है बताने से क्या होता है कि अम आपकस में दुसरे से जुड़ते हैं इससे बंता नहीं आती है सब हमारे आदमें पूरा देश हमारा देश हमारा पूरा सब मान लेते हैं जब ड़क्टर मेंड करकी एक एक बात को फोलो करना पुड़ेगा यदि हम अपने गोल को अचीव करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब ने बोला वी आर इंडियन फर्श्टिय यंड लाश्टी बस बस यह और इंसान है हम यह जादवी खतम करना धर्म को खतम करना ने वह तो हां है यह और इंडियन होगे बस उसमें पूई जाती बात नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं अब लोग इसका स्टूल कास्ट को भी नहीं मानते जानते क्या है अरे स्टूल कास्ट इनक लिस्ट होती है लिस्ट पर अनुसूची पस लिस्ट है उस जैवीम नमोगद्दाय सभी साथियों को करमविर जैवीम जैवीम मेडम जैवीम जैवीम नमोगदाय जी कटके सर जैवीम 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 अच्छा आज का बहुत अच्छा कॉंबिनेशन है करमविर जी वह कटके जी वह अच्छा लग रहा है उपर यह बाल नहीं है इसलिए पूल रहे नहीं फर्स टाइम मैं तो सुनूंगी और फर्स टाइम में अपियर हो रहा है कॉंबिनेशन आप लोगा के स्क्वाइर हो गया मैडम के स्क्वाइर अच्छा राइट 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 सर कटके जी से मैं एक थोड़ा सा क्लारिफिकेशन चाहता हूं क्योंकि ये संकाई भी हमें खराव करती है बच्चों के आगे हम अभी बुद्धिस्ट लिख दे कहीं भी तो कोई दिक्कत तो नहीं आएगी बच्चों को क्या दिक्कत है ये देश सारा बुद्ध का ही देश है ना वह सही है वह सारी बाते से हैं लेकिन जो हमारे दुस्वन हैं वो डूड़ते हैं इस तरह की चीज़ों को डूड़ते और फिर उसमें उल्जा देते हैं लिए जाना जाना था तो बच्चों को उस-काविल बनाना होगा हमें हालाय मपuct-प्रॉभल्बिम तो यह नहीं प्रॉब्लम नहीं बुद्धिस लिखा करो कैसा हम बुद्धिस लिखते वैसा बुद्धिस दिक्ते भी है बिखने में ग्याहिए और लिक्तस वी और यह जो 2021 वाला जो सेंसस आएगा जन गन्ना उसमें काफी यह होज़ोने होला है हमने खुलकर लिखना है जी सर खुलकर लिखना चाहिए और अपना आरक्षण है आरक्षण पर क्या है अरक्षण मिलेगा ना बद्धुष्ट को मिलता है किसका किसन है कुछ रही है इसेट खोवरागड़े सर जैवीं दोगता है यह यह रिजरेशन वाली बात कौन पूछ रहा है यह लड़का है सरे मनिस सब्सक्राइब नहीं सर संकाय है बच्चों कियों दूर करनी चाहिए बत सब्सक्राइब का यह बताया था एक बार काफी उनको टाइम उनने दिया था हमें और काफी कुछ बताया था वनने पताया था कि पहली बार उन्होंने दिवार पर लिख वाया सब कुछ और समिध हान क्या बोलते प्रियंबल पूरा उन्होंने बढ़ाए वो अभी लगे पड़े हैं काम में यह सर वो समता दूत यह सारी आइडिया सर की है और वो हमने उसे दिविदन किया था कि आप दोड़ लेकिन वह जो दूश्मन है हमारे वह हमें पीश देते हैं वहां से हमें फिर कुछ मिलता नहीं है ऐसे बड़े अधिकारी अच्छी सोच के आएंगे तो निश्चे ही हम अपने टार्गेट की तरफ जल्दी अचीव करने कोईशिश करेंगे की कि अधिक करवाएंगे है परेंबर प्रियंबर जो अपने आईज इस हैनां निसे करवा देंगे कि आपके पास प्रियंबल का तो अब कुछ देर के बाद शुरू करेंगे तो पर जाती है तो प्रियंबल पढ़के शुरूआत करते हैं अज के बिटिंग का जो प्रियंबल पढ़के शुरूआत करना है पढ़के सर उनको बोलों को मराठी में पढ़े तो अच्छा रहेगा अरे मराठी में तो सर ने शुरू किया था शुरू किया था अब अब बताएंगे आप बताएंगे है तो ही कर साथी का क्यूस्टन था कि रिजर्वेशन बुद्धिश्य बढने के वाद, reservation मिलेगी कि नहीं थाती हो, बुद्दिस्ट बढने के वाद reservation जियों कि तो मिलेगी, देश में तीन धर्मो को माना जाता है इंदू, सिक और बुद्दिस्ट, जो तीन धर्मो को मानता है, उसको reservation का लाव, जैसे आपको पहले मिलता रहा ऐसे मिलता रहेगा यह यह जाती अधारी ते अरक्षन है और इन तीन तीन दर्मों में जो जाती है जितनी जाती है जो इसमें चिनित की गई है उन्हीं सभी जातियों को रेजर्वेशन का बराबर आपको हक मिलता रहेगा कुछ साथीच बात के भी विरोह करते हैं कि जाती नहीं है साथी वह बैनिफिट जब तक हमें लेना है जब तक ले सकते हो लीजिए अगर आपके इतनी टपैस्ट्री आ चुकी है कि मैंने रेजर्वेशन किया सकता नहीं है कि जो अना कोई भी एकजाम कोई भी काम अपना इजली कर सकता हूं तो आप छोड़ सकते हैं कोई दबाव नहीं है तो अभी हमने कई तरिकें से चलना कई रास्ते अपनाने हैं कई तो इसलिए जो साथी जो क्योशन पूछ रहेते उसका यही जवाब है कि रेजर्वेशन म करते हैं तो बदमास लोग ओफिसों में इसू करते हैं यह भी प्रोब्लम आती है इस पर थोड़ा काम किया जाए कि सत्यवां जी वो करते हैं लेकिन उसके लिए रोक नहीं है उसके लिए हमें वन बाइवन अभियान चलाना है और उसके लिए जैसे जैसे हमारी ताकत बने अधि जोनगाल जीसमें नहीं है इस अधिक में लुग सब्सक्राइब कर दो कि दढ़ कि जी उसको फिर पात जन गन्ना में सबी बहुत द्रम लिखालो सीधा साहिशाव है हाँ वही हम उसी के ओपर चर्चा दो रही परियार से प्रोड़ से बीस करोड़ हो जाए अखते प अगर यह नॉर्ट इंडिया में सीरियस्ली लिखा जाता है तो बुद्धिसम की संक्या एकदम जोर से बढ़ेगी क्योंकि पिछले जन्गन्ना में का यह तो महारास्टोर कई जिन राज्यों में कनवर्शन बाबसाप के वक्त हुआ था उनी लोगों ने दर्ज किया था लेक बहुत अवियान चलाया था प्रियार जी तो अभी बाद में दूड़े है अदमें को गुद्धिजम यांबेडगरवाज समझ माया है उससे पहले हमने बहुत बड़ा अवियान चलाया और बहुत ज्यादा प्रोग्राम किये लेकिन क्या था हमारे लोगों ने पारम भरने के हमारे सामने हाँ यह चर्चा करनी होगी इस तो पर हमें अभियान चलाना होगा जैसे नजदिक आएगा जैसे हम रोज जूम पर भी बोले कि हम अपने उस काला में यह लिखे कि बहुत बड़ा अभियान चलाना पड़ेगा मैं और बड़ी सावधानी परतनी पड़ेगी यह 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 तो सर करंबीर जी हमारे पाज हैंदू होने का भी सट्विट कहा है कि मैंने में चीफ सेक्टरी को लिखित्में मैं बुट्विस लिखे उनका लैटर सह स्वर्थ लाएं और उसकी कापीति दीजिए सब्सक्राइब करते आना चाहिए तभी वो मानते हैं जी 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 सर फोटी सब्सक्राइब मेरे पास मैं कुछ लोग आयरो ने यह कहा कि हम उसको बुद्धिष्ट मानते हैं जो बुद्धिष्ट का साट्वीट होता है आपके पास है क्या आप इतना धंका काम करते हैं प्रेंटीने निकला था तब निकला था अदमी था मैंने निकारा था सुदिष्ट होना चाहिए इस से में सविशी है सुनिए हैं एन इसको कहा मेरा बुद्धिष्ट है पूरी दुनिया कहती है मैं साठीबिक्रि लूंगा या दूंगा तो मैं बुद्धिष्ट के लावा जो लोग है वो मेरे से साड़ीविट लेने आओ तुम लोग मैं साड़ीविट लेने क्यों जाओंगा मेरा तुम पुरूब कर दो कि मेरा देश बुद्धिष्ट नहीं है मैं साड़ीविट ले लिए लूँगा तो भागे सारे सारे अरे भाया ज को समझ में आ गई मगर कुछ लोग ऐसे हैं जो अभी भी अपना दालोडी चलाने के नहीं है और उसमें काम कर रहे हैं और वो खुद कह रहा है कि हम तो इस देश के हैं नहीं तुम हमें साथ दिक्रिट दो कितनी कमाल की बात है वो बहार के लोगों से अपने होने की आइडें सब्सक्राइब कर देते हैं सब कुछ कर देते हैं तो ऐसे बैस करने से नहीं होता है स्टेट में बैन किया हुए यूपी में मध्या परदेश में बैकाइदा गोवर्मिंट ने नोटिफियेशन दिया हुए कोई करेगा क्या कर सकता कि यह कोई नोटिस नहीं है सर एंपी में है वो डी एम डी म से पुछ आदमी पचास तो दाके मिलेंगे रोगा पर में पढ़ेगा वह यह ना आप दो बहनती बात कर रहें सत्यवां जी सारी समस्या की जड़ देक हैं रूज टो बताते हैं नो बजी क्य जब तक नहीं आएंगे तब तक हमारे जो ऑफिसर इस नावल पर बेठे हैं उन्होंने मदद करनी चाहिए इस तरह कि जो गया करमीज जी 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 शुरू कर लो अभी कितने आद में अभी तो पचास हुए नहीं है पचास फॉर्टी नाइं लो एक और प्रियंबल एक और कर दिया इंट्रमेंट अरिया और सर शुरू किजिए करें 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 आप करमीज जी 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 और आप सर इनके इंट्रोड़क्शन करवा दीजिए प्लीज अपना इंट्रोड़क्शन दीजिए हमारे बीच राजेश गुजर साहब है मैं उनसे करता हूं कि अपना परिच्छे दीजिए मैंडम उस्याजी डीजि और सब्सक्राइब है अपनीजिए अच्छा मैं बूल रही है अपना अन्मूट करें मैं आगया अनम्ध कीजिए हैं मैं और मैं यहीं वार नो ने जोइन किया है अच्छा आपको लिंक कहा से बेजा बहें जी किसने बेज़ा आपको मैंने जोइन कराया इनको ओक्यों ओक्यों तैंक्यू तैंक्यू एरिमाच जुड़े रही है और अपना नंबर चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए पूरे परिवार को लेके बैठें मैडम वन बाइवन सभी का करवा यह सब्सक्राइब बैठें यह यह वी टीचर है और यह दोनों ही टीचर है पढ़ाते हैं बेटा पीच्छे बच्चा भी दीख रहे हैं आपका परिच्छे दीजिए मेरे नाम डेविड राज है मैं क्लास 10 में पढ़ता हूं वेरी गूट मैं चोटा साल का हूं अब क्या बनना चाहते हो इंजीनियर कैसे बढ़ेगा हाँ उसा में करेंगी ज़े सर करिए बात करिए सर कि एक है राजेश्ट गुजर्साहब आपना प्परिचे दीजिए कि मैं जूमाज से जुड़ा हूं और काफी दिन से मैं ख़ जैने मारेश्ट्रक के यॉद्माल, श्यासन के काफी बार जुड़ा हूँ और काफी बार जुड़ा रेता हूं इसके पहले बी मैंने दो तीन बार इंट्रोडेक्शन अपना दे दिया है और मेरी सामाजिक कार्यों में काफी है कटके साथ ही रहता हूं कटके साथ का जो भी रहता है कारेक्राम उसमें मैं सम्मिलित होता हूं यही मेरा शौर्ट परिचे है अगर आप कुछ चाहे तो हलो थैंक्यू थैंक्यू वेरी मच्च गुजर सर एंग्यू सर और मॉस्ट वेलकम सर जो नए लोग आए उनसे रिक्वेस्ट है कि अपना हैंड्रेस कीजिए ताकि आपका परिचे जल्दी से जल्दी हो जाए क्योंकि हमें चर्चा भी करनी है काफी और अपना परिचे भी हो मेरे नाम मनीश बहुत है और मैं बिलेश से बिलों करता हूं लायरा से और अभी इस साल मैंने टोल्स पास की है बायलोजी से और बेसक से स्ट्टूडेंट हूं और मतलब फार्मर हैं और बिलेज मी रहते हैं अच्छा है अपना नंबर चैट बॉक्स में छोड़ दीजिए प्लीज चोड़ दीए सर अब माई एड्रेस के और मैंने दो जार उन्नीस के लगबक और मैं और पूरा परिवार को मैंने बुद्विष्ट कर दिया है बहुत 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 बढ़िए नए साथी कोई है तो अपना परिच्छे दिये विशाल विशाल कोन है विशाल प्लीज इंटिडूस यॉरसेल विशाल जी अपने लिंक आ गई तो मैंने खूल के दिख लिए लिंक पे जॉइन होगी मैं अच्छा मैं अम्रावती से हूं हाँ आपको भी पैच्छान्टी उसर मैं आपको भी बहुत सब्सक्राइब अपना नमबर प्लीज चैट वॉक्स में जरूर छोड़ियागा मेरा अम्रावती मे सब्सक्राव करें अब शर्ण ख्ली थे संड़ियत है आपसे में मैंनग सो माहिना ता अब ए मात शुन रहे कि करेंपन सब्द्द करें कि हरूं थैब्युद्ट। इम्हेमली तक विसर्चाव्त। कि डॉक्टर योगेश योगेश जी हमारे बीच है कि डॉक्टर योगेश जी अभी अभी हम इजेट खुबरागड़ से एक सर मैं आपसे विनंति करता हूं कि आप अपने बारे में बताई वैसे तो आप परीचे के मोताज नहीं है पर यहां पर हम लोग जो भी आते हैं उनसे परीचे कराते हैं ताकि सब लोग जान सके कि हम क्या करते हैं हमारा क्या काम ह मैं आधरनी एजेट कोब्रागड सर से रिक्वेस्ट करता हूं कि एक रुपए अपना परीचे देगे मेरा परीचे मैं इजेट कोब्रागडे रिटाइड आयस ओपिसर हूं महाराष्ट में बहुत सारे मैंने भी पदों में काम किया उसे काम से तो एक प्रेणा भी मिली डॉक्टर बाबा साहब हम बेटकर की विचारों की और एक सविधान ने जो मुक्का दिया उसे अभी जैसे कटके साब बोल रहे थे मैं 2005 में जब नाकपर जीला पर चल्शी हो था तब यह देश का सविधान और उसका प्रियांबर जो है इंटिग्रल पार्ट आप कंस्टूडूशन उसका देए उद्धिष्ट है तो वो बच्चों को शिक्षकों को और उनके माध्यम से घरगर तक पहुचे इस उद्धिष से हमने वो एक अभियान अपने अधिकार में चलाया था सविधान सविधान ओड़क के नाम से फिर वो महाराष्ट में 2008 में सविधान दिन 26 नवंबर को से लिबरेट करना शुरू किया वो काम हमने 2005 में नागपुर में शुरू किया था और अभी देश बर 2015 से सविधान दिन से लिबरेट किया जाता है उसका उद्धिष ही है कि देश की सव सविधान की वजद से ही हम लोगों को मुक्का मिला और जिसको भी जो कुछ भी मिला है देश में सविधान के बाहर इंडिपेंडेंडेंस के बाद किसी को कुछ नहीं मिला तो जो सविधान का अगर हम सही माने में अमल करेंगे उस पर निश्टा रखके काम करेंगे तो मु के एक सविधान की पाटशला करके हर सेटरड़े को छे बजे कारेक्रम कर रहे हैं उसमें लोगों को वुला कि जो वासतव के आज के बीशे भी है सिर्फ सविधान नहीं तो सविदान नहीं और उसके जो गिजesian के बिशे उनके आल Se bracket के विशे महिलाओ के विशे है इसमें एक चुर्चा होती आप प्रह्यास है कि इसका प्रभोधन करें लोगों तो प्ले जाने की काम करें लोगों को उसको एंपावर करने की एक प्रोसेस है तो एक चोटा सा काम हम एक पहल सविदान फांडेशन के माद्यम से रिटैर्मेंट के बाद मैं कर रहा हूं और सेवा में था तब मैंने यह उपक्रम चला था जो अभी देश बर चलाए जा रहा है थैंक यू अपका बहुत बड़ा योगदान है और आप ही ने महारास में शुरुआत की इसलिए हम आप से बहुत शु चिंचोड़े साव है नंदेश चिंचोड़े सर क्या मेरी बात सुन रहे है अपना परिचे दीजिए नंदेश चिंचोड़े सर अधिया है यस वोगदा यह यह वी देपल यह प्रोग्राम को बहुत बार जुड़ा हूं और हमारे मार्कदर्शक अधर ने कटके साब जी कि तरफ से बहुत बार यह प्रोग्राम की जानकारी मिलती है और मैं शिक्षक की तोर पर यह उत्माल जिले में काम करता हूं यह च्छोटा सा मेरा प्रिच्छ है सबको जैभीम नमभुद्धा है जैभीम नमभुद्धा थैंक्यू वेर्मस करमीर स अब से लीजिए न प्लीज और कोई नए होतों साथ है तरफ फांसाथ मिंट लीजिए मैं अभी खाना-खाने लगया सर अच्छा परियार सर कंटीनु कीजिए प्लीज है रमेस कटके सर्थ हाँ यह जैभीम नौद्धा है हाँ जैभीम नौद्धा सर्मैं डॉक्टर स्वा तो कि अच्छा परिचे दें डाक्टर के के तो पर साथ सर लखनव से के सब्सक्राइब अब आप अवाज मेरी सुन पा रहा है और फंस्तान लिमिटेड से लखनाव से सर केशव सर आप जुड़े हुए हैं आवाज सुनना है हैं तो आए अपना परिशेद दें ये डाक्टर बहादूर सिंग सर जुड़े हुए हैं साइद आगरा से हैं सर आप अवाज सुनना है हो तो आए अपना परिशेद दें डाक्टर बहादूर सिंग आगरा से हाँ वेलकम सर आईए अपना माइक अन्मुट करिये सर मैं दॉक्टर बाहदर सिंग मैं लाल बाहदर साथ सी नेशनल एटैटोमी मस्मुवी से दोवाद तेरे में रिटायर हुआ हूँ और इसमें मैं अगरा में सेटिल्ड हूँ और आगरा में कई समाजिक सस्ताओं से भी जुड़ा हूँ है काम करता रहता हूं जोंग साथ में इस वी दफीपिल से कपसे जुड़े हुए हैं सरकिते दिन हो गया मैं एक महीने से जुड़ा हूँ इसके अब मुझे साथ डाक्टर स्वामी नहीं आप इने जुड़ा है आप सब करें विलकम सर विलकम मैं पह्चान गया आपको हाँ हो दोक्टर स ह 오늘도 सदे ने को सिर्फ जूड़ आप ज्रेंस चैने वह जानते हैं तर बहुत अच्छा लग राजी, इससे एक दूसरे के बारे में जानकारी और बहुत सारी सामाजिक चीजों को हम लोग जानते हैं, पहँचानते हैं, और उससे हम जुडने की कोशिस करते हैं, यह बहुत अच्छी पहल है, और इसके लिए सभी को धन्वाद, और ऐसे जुड़े हैं, अपने विचार भी देते रहे हैं, दूसरें के विचार भी लेते रहे, बहुत अच्छा भीचार है, कर शार्चा यह बहुत अच्छा पहल रहा है है, है बहुत साथ्चुवादります, अम्ह्पो इसम् मैं, मुक्सक्त को एकसेप्ट किया ृ। धँप प्रशाद सर लखनाउ से आपका हैंड रेज है कि पर आए अपना परिचे दें सर के सो प्रशाद सर लखनाउ से यार सर आप हैं इर्पिया बोलिए के सो प्रशाद सर लखनाउ से के सो प्रशाद सर अवाज सुन रहे हैं सर अगर आवाज मेरी सुन पा रहा है तो कि पर आए अपना परिचे दें कि सब्सक्राइब किसी ने दूसरे साथी को बुलाए जाए वह लग रहा आवाज ने सुन पा रहे हैं नूतन जी का इंट्रोडेक्शन ले लिगे मैं नूतन दिल्ली से मेरा पूरा नाम है नूतन अमदासकर से और मैं दिल्ली में एज ए टीजिटी साइंस टीचर हूं और इस प्रोग्राम के लिए मैं सुधी सर के जो वीडियो देखती हूं उसमें से मैंने लिंक प्राप्त किया और मैं कल ये क्लाज जॉइन की थी मैंने तो मुझे बाकी जानकारी नहीं है मैं समझना चाहती हूं और आगे बढ़ना चाहती हूं और इसे किस तरह से आगे ले जाया जाए ये भी आप खोड़ा सा सक्ष्ट कर दीजिए जिसे कि हम सब को जोड़ सके और मैं बतलब इसमें शामिल हो जाओ तो मैं सभी को जोड़ने का पूरा प्रयास करूंगी और मैं खुद इसमें आगे जाना चाहती हूं तो मुझे आप मारगदर्शन करें खुड़ा साथ सिर्वाल का बहुत बोथ सब्सक्राइब होगा इस हमारा तारिकों बुद्धा जन्थी पार्क में दिल्ली में लिए सबस्क्राइब सब्सक्राइब बात करेंगे और बागी लोग बात करेंगे जी सर आपके वीडियो से मुझे बहुत प्रेंगा मिलती है तो मैं बस दम्मो का आचरन खुद करती हूं और साथ ही अपने परिवार समाज में भी थोड़ा सा साहित करें कि सब्सक्राइब करें प्लीज ताकि पता चले तो अपना प्रिच्चे देने हैं एंडरेज करते प्रियार सरे डॉक्तर रंजना जी का हैंडरेज हैं डॉक्तर रंजना जी आप आएं मेरी आवाज सुन रहे हैं तो प्लीज डॉक्तर रंजना जैवीम सर जैवीम नमोगुदा है सिर मैं डॉक्तर रंजना अवंकर गुजराद भावनगर से हूँ बहुत बढ़िया वेलकम आपका थैंक यू सिर मैं पहली बार आपके कारेक्रम में जुड़ी हूँ थ्रू डेरीज में मुझे खुद नहीं पता किसी परसन ने एड़ किया अभी इस ग्रूप से जुड़ी हूँ और सिर ग्रूप है डेरीज का उसमें आपका लिंक आज मैंने देखा और मैंने जॉइन किया अच्छा लगा काफी अच्छा आप लोगों का और्गनाइजेशन किया है प्रोग्राम का और मैं आप लोगों से कुछ सीख कर मैं भी आप लोगों की तरह बाबा साहिप के मिशन को आगे बढ़ाना चाहूंगी आज अभी आपको सब पता चल जाएगा और आपका बहुत-बहुत स्वागत है इस ग्रूप में और गुजरात से और भी है सायद लिंक चुटनलाल जी है वासूरत से लिंक बेजा होगा आपको या कोई मैडम बीदा पीपल गुजरात बनाया हुआ हुआ है मैंने मैं रेल आपको जोड़ लेंगे आपको लिंक देली मिलेगा है डेली होती है मीटिंग आठ से ग्यारा ओके से यह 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 डॉक्टर रंजला मैं जी सिर अ मैं डॉक्टर आरे सौमी बोला हुं लखारू से माम जी माम आप बैसिकली आप डॉक्टर हैं या प्हटी हैं पिएचिडीन एज्यूकेशन सर्ट है अच्छा पिएचडीन एज्यूकेशन सर्ट है अच्छा प्याहँ ना डॉक्टर यह blindतीन करना हैं अच्छार प्रॉक्टर यह पर प्रॉपेश्चंट कॉलेज में अजी प्रोफेशर आ हैं ऐसे तो मैं 36 गड़ में हूँ सर अच्छा बट मेरे हस्बंड यहां गुज्रात भावनगर में है अपना नंबर शेयर कर देना पिंच जी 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 नेक्स्ट हैं रेस्ट करें प्लीज जो भी डॉक्टर दॉक्टर योगेस पहले जुड़े थे है क्या अपना प्रिच्चे दे त्वाड़ा से प्रियार सरे भीमसेन जी है भीमसेन जी बीमसेन है किनको आमंत्रिट कीजिए अबेमसेन जी आदो गाट्वेतना साय थे म$ एभिमसेन जी अपना प्रिच्चे दे प्रिच्च देव प्लीज क्वाःब प्रियान नाम डिक रम वी नूद निंग नूद निंग्जिवा, C हम प्रियान नाम दे में लिए प्रियान का अंवा तुम प्रियान, निए नूस्कार है जी जी नमस्कार जी सर मैं विनोद कुमार हर्याना से यह क्या लिख्या आपने निगा सर सरनेम है निगा सर मैं फर्स्ट टाइम जुड़ा हूं आज आपकी मीटिंग में क्या करते हो पूरा अपना प्रिच्चा दीजिए सर मैं गोर्मेंट टेंपलोई हूं इरिगेशन डिपार्टमेंट तो आपके प्रियार जी को जानते हो नई सर जानते नहीं प्रियार बैठें आपके सामने बैठें सी आपके इसार से अच्छ तो वहां से पहले जुड़े एक बार से इस ताइम पठानी आनी है कि वहां पर हां जी हां जी सर है जस्बीर प्रानी आनी है पर हां उन्होंने वह भी आये हैं आपर जी सर अपने लोग क्या सभी जानते हैं वैसे तो इरिगेशन में आप कोन से बैच से हो जो जार बारा बैच है अच्छ वेल्कम आपका श्वागत है आप जुड़े रहे हैं आपके परियार सर अब आप बोलें कोई बात ही हमारे बीच वुद्यभाद लांडगी जीए महाराज से वासीम से मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अपना परिचे दे लांडगी साब जैविम जैविम नोग दाट नमब बुद्या सबको मेरे तरफ से करन्टि गारे जैविम साब कि मैं सब लोगों को मैं मेरी यह करीबन चार पाच वी मिटिंग है इसमें मैं जूड़ रहा हूं लेकिन कभी-कभी रूरे विया मेरे तो इसके वज़े से कनेक्ट नहीं हो पाता हूं मिस होता है मेरे तरफ से जब भी अच्छा लगता है बहुत लोग से नहीं सबसे अच्छी बात है कि नहीं नहीं लोग इसमें जूड़ रहे हैं उनसे कुछ सीखने को मिलता है जब भी कभी बात होती है तब और पता नहीं कर्ट के सर ने बताया क्या नहीं लेकिन हम मैं लास्ट टा कामले सर उसको 22 तारिक को सायद अंतिम मंजुली दे देंगे तो हमारा एक करीमन सत्तर लोग जो अपनी समुदाय से एंट्रपूर्णर डेवल्फ हो जाएंगा और यह सायद मुझे लगता है कि काफी अच्छी अच्छी उमेंट है और यह पूरी टीम होक है पूरी इसमें सर का काफी अच्छा युगदान रहा है हर्चीव सर का कटके सर का और अभी मैं यह प्रकास परियार सर जो है उनसे भी काफी पेरित हुआ हूँ कि बहुत सुनता हूं उनसे और काफी अच्छा रखता है कि तो लोग की पूरे वर्ड मतलब अपने देश में क्या हो रहा है और हमारा वेभी नियोजन जो 26 नौवेंबर आ रहा है तो उसके रिगाड़ी हम 3-4 विलेज मिलकर बड़े पईवाने की इस बार स्विधान दिन सेलिबरेट करने का सूच रहे है तो देखते हैं उसमें क्या सर से राय भी लेंगे कट कि सरकी कि क्या किसको गेस्ट वगरा सब्सक्राइब करेंगे तो अपने स्टेट में हर जो भी लोग जुड़े है इंडिया में उनके पाइलेट प्रोजेक्ट होने के बाद हर जगा पी उसको इस्टेबिस करेंगे सर और ठीक है कि योगेस है योगेस मेरी आवाज सुन यह अपना चेझे दें योगेस कि योगेस कुमार्य योगेश सिम्पल योगेश कि स्रेंदर कुमार्य है अपना प्रिचरफ दें प्रियार सरे डॉक्टर विनोद जी है है हमारे बीच डॉक्टर विनोद पेरी अपना प्रिच्चे ले प्लीज कई बार बोल लिए अधा कटके साब उनको कई बार बोल लिए शुभांगी माल खेने हैं आप आये हो प्लीज अन्यूट किजिए शुभांगी मैम यहतमाल से हैं जैवीम नहुदा है बूलिए सर मैं अवतमार से बात करें हूँ शुभांगी माल खेड़े हैं और हमने हमें कटके सर ने लिंक भेजी थी सर कटके सर की वज़े से हम आज इस करेक्रम में जूड़ सके हैं और मेरी बहुत सारी बैने हैं तक्रिबन सो होंगी तो हम सभी ने मिलकर कम से कम 40 लेडिज ने अब बैंक में लोन के थी अभी कली कामड़े सर की मीटिंग हुई है वापे कटके सर भी थे उन्होंने हमें बटाया कि अभी हमारा काम सक्सेस होने वाला है तो इसलिए हम कटके सर का और कामड़े सर का बहुत शुक्रियादा करना चाहेंगे और मुझे बोलने का मुखा दिया कलेक्टर साथ को फोन किया था इसलिए हो रहा हो बैंकर्स पहले रेडी नहीं थे लेकिन अभी चालीस महिलाओं का हो जाएगा हो तो जुड़े रहो सारी महिलाओं को कहो कि वीदर पीपल से जुड़े ठीक है ना सर्व तैंक्यू थैंक्यू शुबांगी मैं अपना नंबर चैट बॉक्स में चुड़े रहा है ठीक है सर बिलकुल सर जैबीम सर अपनी सारी सहेलियों को कहें कि अब यहां पर बहुत सारी महिला आती है और दस बीस और तीस तारीक को हर मैने के महिलाओं का स्पेशल सेशन होता है उसमें आप सभी को गोलिए कि उसमें प्रिच्चे रहना जाए नेक्स रामजी लाल पावार है वो अपना प्रिच्चे दे रोतास कुमार है रोतास कुमार नमस्कार सर जी मैं रोतास कुमार हूं गोर्मेंट आई स्कुल की राए है एड मास्ट रिशार से जी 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 आप फर्स टाइम जुड़े है रोतास कुमार जी मैं फर्स टाइम जुड़े हूं आपसे आपका बहुत बहुत स्वागत है जी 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 आपना गाउं भी डॉन पास पास होगी ना तो आप तो यह वीडियो नहीं आ रही है इस तो फोड़ी प्रोब्लम आया नेट की और मेरे इसमें फॉन में ही हाँ चलो कोई आप अपना नंबर चैट बॉक्स में डाल सकते हो नहीं तो चलो में पता है आपको मेरा नंबर होगा मुझे कॉंटक्ट करना आप ठीक है सर्थ धन्यमाद सर्थ थैंक्यू डॉक्टर योगेश्ट धमिक मेरी आवास सुने तो प्लीज है अपना प्रिच्चा दे प्लीज शुरेंदर कुमार करमवी जिए प्रभावित हैं और इसके बिसे में जहां भी हमें अपने समाज के स्रमण लोग मिल रहे हैं उनसे सेर करते हैं और इसके बिसम बताते हैं इसे जुड़िये इस प्लेट फार्म को पूरे इंडिया में बढ़ाईए जब हम जुड़ेंगे तब ही हम कुछ कर सकते हैं जैसा कि हमारे सुधीर राज साब बताते रहते हैं इसे हम सभी लोग बहुत लाभा नहीं सर हम तो काफी तिनों से दो तीन महने से जुड़े हैं सब्सक्राइब के यह एड़ोकेट राम चंजी के भाई हैं उनके ब्रदर हैं इल्डर ब्रदर हैं सर मैं यहां बैंक में आसिस्टन कोपरेटिव बैंक में एकाउंटेंट हूं सर बहुत अच्छा है बहुत अच्छे वक्ता काफी रिटायर्ड या वरतमान नोकर सालो के विचार सुन करके काफी लोग लभानित हो रहें और इस चीज़ को हमसा काफी लोगों से से करते हैं जहां-जहां हमसे लोग मिल रहें स्र इसे लोग जुडएंगे बहुत तेजी से जूडएंगे सार यह यह बहुत आगे तक जाएगा करमबीर करमबीर इसार से वो तो आते एंड्रेज कर लें एंड्रेज किया है करमबीर जी नहीं करमबीर जी बोले हम इस डाल के आगे होंगे परदान जी निरेंकारी बोले हम जी बोले निरेंकारी कर लो यह उपर वालों के कपसे हो गया सी बाचा अरे भाई चलो अपक अरे आदा मालाँ कर लाँ लाँ एक अजिए तो आदेटिए पॉल लो को ने लिए लग रहा है तो प्रिच्च देए अब से बोल रहा है दिपांसू दिपांसू स्टीए अपना प्रिच्च दे अब आए अवाली बातों सुन्दो भाइद परियार साथ आपका नेट चला है अवाज आदेगी जी तो तीन महीने से मेरे विदे पीपुर कानपूर से जुड़ी है इन्हों एक बार कानपूर के तीम का यह गंगा धन्रेकारी का नाम लेने में यह नहीं कर रहा हूं जो कानपूर का गुरूप का एडमीन नहीं करी एडमीन भी है डेली लिंक भेजना सारे मैसेज भेजना अन्लू बेंज यह इसे कई से भूल जा रहे हैं घंडवाद कि ऐसे जोड़ने जो पही इंट्रोड़ेक्शन अब यह दो बार दिया है फिसमें पी कीछह एं हमारे पीछे एंप कीछे में एमकेंने मारी थे ऐैंपी कीछे इन पीके कीछे इंपके सब्सक्राइब को पूपना परिच्छे दें यहिएंपी कीछे सर अभी कंसेट्ट नोट का कंसेट्ट का वक्त हो गया एक कटके साब एक थर्डियर परव कुमार बाइस है कुछ फर्स टाइम जूरें से अपना प्रिच्चे दे परव कुमार और एक बाइस बारा यह नंबर है बाइस बारा बासट सियसेति क्या हुआ लू मजरी आपर कुमार जी बोने न अनृप्सी बोल रहा हूं जी मैं दिल्ली से बोल रहा हूं कह आपकर नाम कुछ ऐसे आदा जी जी यह परकुमार बच्चे का नाम है जी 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 पहले भी जुड़े हुए क्या आप ने फर्स्ट टाइम में लेंका है जी फर्स्ट टाइम वेलकम बहुत-बहुत सवागत आप दिली से अपना थोड़ा पीछा दे कहां से हो दिली में दिली में नजब गड़ से जानुप सि जी वीडियो और करो जी एक लाक सिंग जी है डिली से जी जी आप दिली में कहा रहते हैं नजब गड़ नजब गड़ है क्या करते है तो मानेट जंब हैं किया नाम बादा है आपना अनुप सिंग जेट ऑइछेट वोक्स में अपने फ़ोन डालना जी कि आपका बहुत-बहुत स्वागत है आप में रहें और आगे भी जुड़े रहें डेली में पूसा इट यह में टीचर हूं और तिलक नगर में रहता हूं अच्छा आप अपने गुलाब सिंग अनुप सिंग नहीं बताया था ना अपने वो टीचर बता ते अच्छा मेरे नाम गुलाब से अनुप सिंग जी चैट बोक्स में नमबर डालो अपना सभी को नमश्कार सभी को नमश्कार मेरा नाम लिए गय था तो मैं बोलना चारा दम वोका नहीं मिला तो मैं रहने वाला सिर्साका हूं और मैं फिलाल कोश्टिड ही सार में हूं परियार सर्केंडर रही हूं तो बससे बीच बीच में गाइडेंस लेते रहते और कोशिच करते गुरू में मैक्सिम जुननेगी आपसे पुड़ा रेगुलर एर्रेगुलर रहूं मैं लाश्ट कुछ दिनों में त परियार सर्क हमारे बीच सर्जु राम राओ जी आपना परिचे दीजे सर्जु राम राओ जी प्लीज जीडी भागती का एंडरेज है वो इंविट नी हो रहे जीडी भागती जी करेंच के लिए पर सकते हैं इतना रहूं कोई अंजिदी भारते जी आप्षार जी नो धाश्रजी नी पर आज जाब आजिवीं आ जाब करेंग। जो नहीं जोड़ रहे हैं यह नहीं पता कि हम नहीं जोड़ते हैं मैं तो जोड़ना मतलों सब के लिए लिए लेंगे देशती हूं और किसी किसी के लिए आज 2-3 लोगों के लिए पॉन भी लगाया मैंने जोड़ना के लिए, लेकिन नहीं जोड़ते हैं कई लोग, जो फेस्बुक में और बाट सब में, जैमीं का बहुत मैसेज करेंगे, जब करेंगे, और सब देगा है, मतलब भासर जाड़ जाएंगे, तो उसमें होड़ेंगे, लेकिन पसा नहीं क्यों नहीं आना चाहते हैं, जैकिये, डिस्टर्बेंस थोड़ा रोकें, होस्ट को, प्लीज, प्लीज डिस्टर्बेंस, मैं बहारती के अपना माइक अनुट करें, माइक, माइक ओपन करें, जैभीम, आवाज की वज़े से मैंने बंद कर दिये सारे, इसलिए आप ताम दो, जैभीम, सर जी, जैभीम, बोले, बोले, बेंजी, बोले, मैं यह हो रही थी, कि मैं रोज लंग देश्टर्बेंस सबके लिए, रोज लंग देश्टर्बेंस, बात भी करती हूँ हैं, जोड़ेंगे, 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 बाद पाई हों है पाई हुगा पूरा तो पाई हूं आप जोड़ात रहता है आज नहीं मैं डेले जोड़ता हूं देखन में देखता नहीं मैं तीदी कभी-कभी देख लीता हूं में तो डेली जुड़ती हूं तो मैं देख रहे हूं तो मैं जारा बात नहीं करता है अंदर रहता हूं हम सब ने बाते कम करनी है काम करना ज्यादा से ज्यादा बाते मेरा नाम ने दी आप ए सब करता हूं और अपने लोग जोड़ने ज्यादा प्रियास कर रहे हैं आप भी मजद करें नर्सिंग पुर में और अपने वगल में अपने जैसे सागर है दूसरा अपने और जो अपना मंदला है वगल में मैनत करें दी तो लोग जुड़ेंग ऐसा नहीं पूरे ग्रूप में जो मेरे मतलबाट सबसे जुड़े हैं उनके लिए भेज रही हूं जोड़ा था सागर से उनके सागर केस बन गया तब है लिए लिए लोग पेंटे पोस्ट्रेम डाल लेते हैं अपना अपना इंट्रोड़क्शन देख प्लीज यह मेरा नाम रमन पर बात करना रमन ची से जी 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 सर एन मैं मद्द्प्रदेश सरा थाlt पर नैं राइस लेज़ेस ढोप्र Manuel को हुलों एक जो फैपन्शे का 여से हुआ है से किसुन अब धने बताना में नहीं बताना आप नब पताए को नहीं एक बताएंगे बताएंगे हम दोनों से आप बताएंगे मैं रमेश कटके महारास से हूँ और हमारे बीच काफी बहुत सारे हमारे भाही है जो सारे बारत से है और कई कुछ लोग तो बारत के बाहर से भी है तो सभी का मैं यहां पर सौबत करता हूँ आज मैं वीद पीपल के कंसेप के बारे में कुछ चंद बाते करूँगा असल में इजट खुबरागर सर जो हमारे बीच में जो रिटार्ड आयस ऑफिसर है उन्होंने सभीधान के बारे में पहले बता है कि यहां पर जो वीद पीपल में जो भी लोग जूटते हैं उनको एक कोई लीडर नहीं है नहीं आ क्योंकि सभीधान में जो हमारे निही नहीं मुलभूत अधिकार हैं और हमारी human rights है उनको ही हमें बचाना है तो इसलिए सभीधान पोलह रिडर मनना है दूसरी बात है कि बाबा साब का जो अंदोलन बाबा साब ने शुरू किया था हमारे सारे हक और अधिकार और हुकूब जो बाबा साब की वज़े से हमें मिले हैं अगर हम वीद पीपल जैसे इस संग में जूड़ना चाहते हैं जूड़े रहना चाहते हैं तो जो भी आज के समय में पिछले 6-7 साल से जो हमारे हक और अधिकार छीने जा रहे हैं, इसलिए हम सभी लोग परिशान हैं, कुछ लोगों को लगता है कि हमारा सविधान खत्रे में हैं, लेकिन असल में देखा जाए तो हम लोग खत्रे में हैं, क्योंकि हमने जितनी ताकत से इकटा होकर, जूड़क हमारे हक और अधिकारों के लिए हमें संगर्श करना था, वो संगर्श करने में हम उतने काम्याब नहीं रहे, इसलिए आज की नोबत हमारे बीच में आई है, बाबा साब अमबेटकर जी ने हमें जो अधिकार दिये थे, खासकर बाबा साब पांदुलन 1927 से शुरू जो जो मुल सिद्धानत है कि बाबा साब कहते है कि हम जो लोग है, हमें विचारों को प्रचारित और प्रसारित करना है, और विचार ही हमें जोड़कर रखेंगे, विचार ही हमें एक दूसरे के प्रती सद्भावना, एक दूसरे के प्रती करुना, मैत्री और बंदुभा उसे लिए जो हमें सविधानीक अधिकार जो मिले हैं, उन अधिकारों का इस्तिमाल हम करें, लेकिन उससे पहले जब तक हम एकट娘 नहीं आते, जब तक हम जूर नहीं जाते, तब तक हम हमारा खुद का रक्षन नहीं कर सकते। आज हम देखते हैं कि भारतंवष में जो सभीधान में जो बाते बताई गई है उन बातों का पूरा उलंगन होरा है हमारे सामने ही सारी जो वेवस्ता है जोव कुछ नहीं तत्व है उन तत्वों के खिला भी कान चल रहा है हाल में हम देखते हैं कि सरकारे हम इकटा नहीं होने की वज़े से, हमारी ताकत इकटा नहीं दिखने की वज़े से, जो चाहे वैसा ही काम कर रहे हैं, हमारे अधिकार चीने जा रहे हैं, नियाय व्योस्ता भी हमारी सुनती नहीं हैं, लेकिन जब भी हम जूडते हैं, जैसे क कि दो अप्रेल नायड 2018 में हम लोग जुड़े थे तो हमारा एट्रोसिटी एक का जो अधिकार है पूरा हमने वापस पा लिया और जब भी हम खुल कर अंदोलन करते हैं जिसमें हमारी जूट एक जगा दिकाई देती है तब तब हमें हमारे अधिकार सवरक्षित मिलते हैं इसलिए हमने यही सोचना चाहिए कि वीद पीपल जैसे संग में क्यों जुड़ना चाहिए क्योंकि बुद्ध ने कहा है बुद्ध कहता है कि न कि में में योगदान दे रहा हुझ क्या मैं मेरी जिम्मेदार निवारा हुझ जब तक मैं बाबा सहाब ने जो अधिकार मुझे दिये जो मेरे हग और अधिकार है उसके प्रति में इमानदार नहीं रह सकता इसलिए हमें हमें हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी अगर क्या है तो मैं खुद से इमानदार रहूं मेरा करतव है और मेरे अधिकार मैं पैचानू और वही अपेक्षा मैं फिर दूसरों से करूँ कम लोग नहीं आए हर दिन हम लोग बहुत बड़े चिंतक है कुछ आयस ओपिसर है कुछ सुप्रिम कोर्ट के वकील से कुछ रिटायर जैजेस है कुछ चिंतक है कुछ साहितिक है डॉक्टर्स है इंजिनेर्स है बेरोजगार है और उद्ध्योग शेतर में काम करने वाले अलग अलग लोग हमारे बीच में आते हैं और हमारे अपने अधिकार साजा करते हैं इससे बहुत बड़ी ताकत मिलते हैं हमें ऐसा लगता है कि मैं अकेला नहीं हूं क्योंकि जब भी आदमी संग से जुड़ा रहता है जैसे कि बुद्ध ने पहले पंचवर ये भिक्व क जैसे धमचक का पहतन सुथ दिया था अधित्य परिया सुथ दिया था और अनत तलक्कन सुथे तीन सुथे दिये थे और उसमें वही बात कहीं कि कि जब तक हम लोग हमारा खूद का अहंकार हमारा पत पैसा प्रक्रिश्टा और अहंकार ये चीजे भूल कर ये छोड़कर जब तक हम इकटा नहीं होते तब तक हम मैसूस नहीं कर सकते हैं कि हम इकटा है तब तब तो अकेले-अकेले रहते हैं हम लोग और अकेले-अकेले में हमें ऐसा मैसूस होता है कि शायद मुझे जो मिलने वाला है मिलेगा या नहीं मिलेगा इसलिए वीद पीपल से हमें नहीं बात करता हूं और मैं करम जीर सर से कहता हूं कि आगे की बात हो करें धन्यवाद नमो बुद्धा जैविन जैबुद्ध जैवारण तैंक्यू कटके साहब मेरे लिए थोड़ा क्या आपने सारी तो बाते कर दी नहीं आप बता है नहीं आप सब्सक्राइब जैविन नमो बुद्ध जैविन नमो बुद्ध साथियो मैं करंबिर सिंग बहुत अर्याना चल्डिगट से बोल रहा हूं और जब से वीदा पीपल संग का निरमान हुआ था तवी से लगातार जू मीटिंग में जुढ रहे हैं और उससे पहले इसके जो कल्पना की थी उसी से पहले से ही कल्पना की थी कि हम संगतनों में विभाजित जैसार्ण इकटके साहब जाता हमारे अमेले मंत्रियों की नीज सुनी जाती है हमारे अमेले एंपी जो अना एक बंदुवा मजदूर की तरह बनाई हुए हैं हमारे ज्याजा तर इसमें भी जैसे आज भी प्रेटराड आई या उच अधिकारी बैठे रोजाना का भी उच अधिकारी हमारे बीच माते उनकी भी दसा ऐसी ही क्योंके मैं में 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 मिनिस्टरी में कामकरता हूं देखता हूं तक हमारे अधिकारी यह की विद् deinen दोती यह उपार्त में वाति वाद्वारत में स्विधाने दिए गए ते वे अधिकार लागू क्यों नहीं हो रहे इसका कारण के वल यह एक हम अलग अलग संगतनों में जातियों से तो लगा तार आठ वजे से लेकर रात को दो दो डाई वजे तक बारा वजे तक मिनियम जूम की मिटिंग चल रही है और हमारा प्रियास है जोड़े और जोड़े काफी साथी कहते हैं कि जोड़ने से क्या होगा साथियों मैं आज एक जगह गया एक करता हूँ किसी किसान के पास गया तो वो जमीन करेंे इस कंदर हैं अच्छे का मतबन यह था जहां वह वी जबीन शस्ति वी थी लेकिन उसके आज पढ़ाच्क कौन लोग थे उसकी जमीं के कि पास्तिटेंगे तो मैं आपने यहां से यहां से जती नि पर सकता इस प्रकीन है इसका कारण क्या है इसका बहुत बड़ा कारण pandupporte इसका अगर इसलिए सोचते हैं कि ताकि हमारे उपर कोई अन्या इना करें। अन्या इसलिए हो रहा है कि आज हम किन्ज बिन दो चुके हैं। आज हम टुकडों में बढ़ चुके हैं। तो इसलिए ये एक अभियान है। आप लोग जोड़े हैं और मैं धन्या बाद करता हूँ पूरे देश और अन्य देश के लोगों को भी कि इस कंसेप्ट कोई जितनी परसंशा करते हैं। उतनी हमें ताकत मिलती है। लेकिन कुछ साथि हम जो अन्या घर में बैठे अपनी जूम की मिटिंग पर भी हमें काफी लोग बला भुरा भी कहते हैं। और और भी बोलते हैं। मैं बताना चाहता हूँ जितने भी साथियों साहिं ही। जितने किस मुईम में जूड़े सारे वैल सेटल है। इन्होंने किसी बात की ओ तर्ञे से हैं, अच्छे सहरों में रहते हैं, लेकिन इन्हों पढ़े लिखें लोगों ने दोखा दिया और कुछ लोग साथी करते हैं बड़ी अच्छी बात ही कल परसु मेरे साथ एक मेंबर पारलियमेंट तो किस कोई किसी साथी ने गाना काया कि शीक्षा वो सेरनी का दूद है जो पीएगा और दाड़ेगा तो उस MP मेंबर पारलियमेंट ने कहा नहीं आप गल्द कह रहे हैं आप साथी जो बैठे ह इस बात को मनेंगे कि शीक्षा वो सेरनी का दूद है जो पीएगा और दाड़ेगा ऐसा नहीं है उसने बड़ी अच्छे बाते बताई और वो कैसे क्या आज के आपके अमेले और MP मेंबर पारलियमेंट या जो बड़े-बड़े अधिकारी हों पड़े हैं पड़े लिखे लेनी है लेकिन ज्यादा जो शिक्षा विद लोग है वह उपर मुँँके मुँके बर भी ताला लगाया जाता है कि जो राजनेतिक पार्टियां है जिन खेकेदारों की पार्टियां है वह आपकी अमेले MP को कुछ नहीं समझते के वह इतना सोचते हैं कि यह लोग हमारी ब बहुत लोग हैं जो जा सकते हैं क्या कारण है यही कारण है करने साथियों कि हम जुड़ें लेकिन इतना जिरूर है यह बड़ा गरव हो रहा है कि इतने आंचे मिन्ने की मिटिंग में हर संगठन जो संगठन बनाए हुए हैं वह लेटर जारी कर रहे हैं वह अपने बरकार के संगठनों को और बला बला के मिटिंगे करनी आरम कर दी है क वह सकता है चोड़-चोड़े काम हमें करने चाहिए लेकिन बड़े लेवल पर हम जब तक पूरे आल इंडिया लेवल पर संगठन नहीं होंगे यह कट्टे नहीं होंगे हम जीत नहीं पाएंगे इसलिए वीदा पीपल एक यास कर रहा है एक कंपेंड चला रहा है एक प्र लेडर नहीं जो साथी सुन्ड़े हमारी अन्नू बहन का रही थी बढ़ी खुशी-खुशी और खुश से होरी थी वतावता कर हमारी कितनी बहने अलग से कलाज देखो सामने डॉक्टर कांचनिया कितनी हमारी महिला है इसमें अलग से मिटिंग चल रही है अलग अलग जो जुड़े उनको दसादुवाद करता हूं कि उन्होंने जूम मिटिंग पर हमारे लोगों का हिलाज सुरू कर दिया है तो इसलिए अलग अलग परकार कि जो नहीं एक दिन कोई भी आदमी अपने आप में यहां परदान या सेक्टरी या नहीं है सारे बराबर है यहां क उसके काम से होगा जो जितना काम करेगा उसको उतना जैसे बुद्ध के संग में जो सिनियर साथी थे जो काम करते थे बहुत विक्सू उनको जो अना उनको इसी परकार से जो अना ततागत बुद्ध भी इज़त देते थे इसलिए बाबा साहब की बाबा साहब को तो मानते हैं लेकिन वाबा साहर की नहीं मांगतें इसलिए हम ने बाबा साहर की माननी है हमारे जो करंसरीं का करया हुद्धा हुए है बात मैं जरूर करना चाहता हु आप जैसे व्धवान आप जैसे आप Siya Sm lifecycle नहीं हुआ किस बात किसा नीचे की सela नहीं दे देश को चलाने वाले लोगते हम कवी भी हमारे साथ जो ने उस न एकसा groupat के पना आने लगए है और अधे जरूर जजहेंगे बहुत हनोगत रखते है चला आगे कि इसके बारे में कहने को दो मिनिट कहने के लिए बोली है यह पुछले बात नहीं है इसेट सार आपको कि इसेट खुब्रागड़ सर्थ कि अब कि इसेट सब्सक्राइब करें करें तो क्या समझते हैं जो यह बात जैसे कमिशनर या जैसे यूजली हम सब बैठे हैं मैं तो अपने आपको एक सब्सक्राइब को पता भी नहीं होगा तो हम तो लोग या रहे हैं तो हम सब प्रियास करें में यह ना समझें को यह सब्सक्राइब बैठे होंगे तो हम टाइम डियोट करें तो औरों को आप लोग प्रेस कर सकते हो यह उन्हाइएस और इतने सारे इस रैंक के अधिकारी यह उन्हें एक्शन लेवल के दिखारी भी नहीं आना चाहते या उसके इको लेंट परियास परियासर सुप्रेंडिंग इंजीनियर का रेंक बहुत बड़ा होता है हमारे यहां पर आपाइंटिंग अथॉल्टी एसर वह क्लास सी क्लास जैए लेवल तक अब तो खैब जैबल बी ग्रेड में आ गया नॉन गेस्टेड में इसर बहुत बड़ा रेंक होता है सुप्रेंडिंग इंजीनियर का नहीं मैं यह मैं बार बात जो है आपते नहीं है तो उनको हम थोड़ा सा कह सकते हैं कि इतना वो क्यों करते हैं अपना गुमान समझ लो या नोकरी मिली है बाबा साहब की उससे तो उन्हें मतलब अपने आपको और सिंपल आदमी की तरह है अपने समाज में आना चाहिए और सर और सर सब्सक्राइब गवाण के लूग करांथि लेके आएंगे यह जितने लोग अफसर चुड़े इतने कांफी है जो अपनी मर्जिस ठीक है नहीं तो गाउन के लोग के करांथि लेके आएंगे गाउं तक हमें कैसे पुंचना यह प्रियास करना होगा विलकुल विलकुल सर दो एक मिनट बोलना चाहूंगा जो साब अभी बात्चित कर रहे थे जस्ट मैं उनकी बात काट नहीं रहा या ऐसा कुछ नहीं कह रहा हूं जस्ट कुछ इस पर बोलना चाहरा हूं इजाज़त है क्या बोलें बोलें बिल्कुल वेलकम कवर्नेर साब सर जैसा आपने बताया और हमारे अपने वीदा पीपल बताया जा रहा है सबी लोग जुड़ें इसमें चाहे कोई किसी भी रैंका स्टेटिस का है वीदा पीपल के लिए या धम के लिए संग के लिए कोई स्टेटिस नहीं है कोई डेजनेशन नहीं है सब ब्राबर है अगर status designation लेकर चलेगा वो यूनियन अपना संग नहीं बना पाएगा और वो लास्ट में साइद एक ऐसा अकेलापन फील करेगा जो अकेलापन उसको कोई नहीं बरपाएगा और उसको परिवार में एक ऐसा खामिया रह जाएगी जिसका कोई डॉक्टर नहीं है अगर उस उन्हें वो डॉक्टर चीए तो अभी ले ले इस गुरूप में जो डॉक्टर है या इस गुरूप के मुहाद्यम से जो इलाज बताया जा रहा है वो ले ले हमने बहुत सीनियर डॉक्टर जैंए उसी रैंक के यह सर बिलकुल मैं कह रहा हूं सर हम सभी जितने भी हमारे साथे में आए संग की फिलिंग में आए और इस विचारदारा को मजबूत करें जो हमारे डिफरंसिस है वो जो चाहत है इच्छा उसको हम थोड़ा अपने समाज तक खलाए अच्छाई के लिए बट उसको बैरियर ना बनाए अगर बैरियर बनाएंगे तो हम और अपने परिवा परिया विदा पिफल मा करें बताना प्लीच सर मैं आपको बताओं सर मैं कितने ही आईएस आईपीएस और के साथ रहा हूं प्राइम निस्टर स्क्योटी में दस साल रहा हूं मेरे ख्याल से मैं यह नहीं कहना चाहूंगा बट बहुत ही टॉप लेवल के अधिकारियों के स हैं अच्छे हैं तो हमें सभी प्लेटफॉर्म पर आना चाहिए और यहां जो चीजी मिली है आउटस्टरिंग कितने भी ग्रूप में कहीं जाए ना तो वो देस की बात करेंगे या अपने सविदान की बात करेंगे नहीं और नहीं आने वाली जनरेशन का जिकर करेंगे व लेइना कुछ और है। उसका नतीजा अच्छा नहीं हो सकता, उसका भलावाला नहीं हो सकता, हमारे समाज को सुदार की तरफ उसका कोई दिसा नहीं हो सकती, लास्ट में वो एक्तिविसेस या वो समू अगला गोटू टाइप हमने आपको फील करेगा तो मेरी बैटर है कि जितने भी हम साती है हम कभी भी किसी प्रकार की जो रैंक या पद की भावना उसमें ना भाएं अगर जो भाएं तो प्यार की जो भावना वो भाएं अपने बता रहा था यहां जो जितने भी है ना वो सब बराबर होके आए हुए है जो नहीं समझ रहे हो ही तो नहीं जूटे ना सर मैं आप से सहमत हूँ मैं एक एक दस सेकंड और रूँगा सर मैं पिछले जब डिपार्मेंट में था तो आप को मैं बताना चाहूंगा कि जो हमार की ACR ठीक करने के लिए आज वे लोग हमारे जो साथी मेरे समाज के आज वो इंस्पेक्टर और एस्टेंट कमांडेंट बन रहे हमारी फोर्स के मैंने यह देखा कि कई ना कई किसी गलत भावना से उनकी ACR लिखी गई थी या डिफेक्स थे हमने कोशिस करने कोशिस ठीक कि अगी मैं हर कंणी मेंं हर बटालियों में तीन-दिन साल हमारा रहने का था तो मेरा के सर यह बाभन है कि सर यह प्लेटफ़ॉम जो मिला एद रहा हमें हएसको मजबूत और इसकी बाहुना है जो उसकी ताकत है जो हमारे लोगों के दौरा हमारे पूरो के दिवारा उसको मजबूत रखना चाहते हैं तो हम सब को एक साथ आकर मजबूत होना पड़ेगा अपने जो वैक्ति किसी चीज़ का भी प्राइड है उसको साइड करना पड़ेगा सर्दनेवाद सब्सक्राइड के इस संग में जो बेक्ति आता है वो अपने प्रतिष्ठा को पीछे छोड़के आता है वो सिर्फ अपना नाम लेके यहां जुड़ता है और यहां वीद पीपल का जो कंसिप्ट बढ़ताया जाता है उसके अनुसार चलने का प्रयास करता है और भेर सारे लोग रोज जुड़ते हैं और हम सब ने देखा है कि इस संग में इस प्लेटफार्म पर आईयस भी जुड़ चुके है डाइरेक्टर भी जुड़ चुके हैं अगर उनके मन में तनिक भी अपने पद को लेके मसूस हो होता तो वह निश्चित रूप से ने जुड़ते हम सब को यह असास है कि वी दपीपल का जो प्लेटफार्म है वह बहुत ही अच्छा है और सकारात्मक तरीके से चीजों को रखता है इसलिए हम सभी लोग जुड़ते हैं और भविश में जुड़ते रहेंगे धन्यवास करमभीर सर्ट जी रूपिर होगी होगी जी बोली डॉक्षाओ बोल क्या जाज़ा सो थो तो जी सर बोली बोले वैल्कम सिर्गलकम युवेश लाल की बात कुर्य होगी जय भी नवब उदाय सब स्वामी लखनाउस से बोली रॉक्षा वाज आपको सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि जी जी सर आपकी आवाज कर रही है रेंग कम है साइद इसको अटा दो लीट को अटा दो अब आज जा रही है थोड़ी ठीक आई है बोलिए अब मेरी साउंड जा रही है थर बिल्कुल सर बिल्कुल कि बोले डोक सब बोले आप बोलो डोक सब नहीं आवाज रेंज कम नट की परोबलम है डोक सब साइट अवाज पहुंच रही है नहीं रेंज में अभी नहीं आरी डोक साब हाँ हाँ जैसे ही होगी तोड़ा देखो पर आ रहा है अजी प्रियार जी और देखो किसको बुलाना है यह एक नंबर है बाइस बारा बासट हैंड रेज भी है इसका हाँ बोल बुल वाहीं बोलें बाइस आप इसका बाद में जुड़ते हैं इसका नंबर है 600 क्याओं लास्ट में हैंडेज भी है प्लीज ड्रक्षाब क्यावाज अच्छी आगी थी ड्रक्षाब बोलिए ड्रक्टर आरस स्वामी जी कि इनकी आ नेरी आवाज पहले बढ़ियां थी अब बोलू अब बोलें आवाज आ जाते हैं है अब बहुत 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 बंदवाद सब्सक्राइब अब नई बात पर परेड़ ने वह तो रहा हुं एक पंची था वो सिर्फ जो था प्रेड़ बेंग तो उसको जो है अच्छा ठीक है सर्फ बाद में अपनी बात रहें डूप सार्व आपकी प्रोब्लम है यह साती हैं बाइस बारा बास चासटी क्यावन कि मैं पहली बार दीख रहें मौलाव जी मोलाल जी वेलकंम पहली बार आ कि अप डाड़ी बदा कि मुझे पहली बार दीख रहें तो बहुत बार आ हूं बहुत बार बोल चुका भी हूं दुबारा दुबारा बोलते हैं सब्सक्राइब बता दीजिए मैं रिटाइड प्रफेस्सर एंड हैड हुआ हूँ मेडियों कॉलेज से जिए और फेबरिल में रिटायर हुआ था उसके बाद मैं बस अपने घारी चल रहा हूं और मेरा ज्यादा तर जो लेकर के तौर पर आज एक राइडर काम कर रहा हुए जब मैं था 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 थोड़ा सा राइडिंग करता था अब प्रफेस्शन उसको अडॉप्ट किया है और जो आपका यह संका चल रहा है बात यह बहुत अच्छी है थोड़ा सा आप मैं पंजाब से हूं इसलिए थोड़ा सा भुद्धिस्म के बारे में इतना तो नहीं अब पढ़ना शुरू किया है और समझना शुरू किया है जातर तो सिख दर्म के बारे में ज्यादा है हमारी जानकारी और सेकेंड यह बात दो कर रहे थे हमारे साथ ही बड़े लोग इन में शामल नहीं होना चाहते यह आज की बात नहीं है यह तो हम जब जोब में आया थ सब्सक्राइशन जो भी है उसमें भी ऐसा किया कि जो लोग दस सल पहले जुड़े थे वही लोग आज भी जुड़े है तो यह तो प्रॉड्म है खासकर करके जो बनी है वह तो बिल्कुल इस बार निकलना नहीं चाहती दाएरे से उसका दाएरा तो बिल्कुल डिफरेंट है उसकी थौट बिल्कुल डिफरेंट है वह तो सोचती बहुत काम है इसके बार में हाँ अगर जॉब में कोई प्रॉड्म है तो इमिजेटली आपके पास आ जाएगी आपके पास बात करेगी आप से अगर कहें के युनाइट होकर बात करें वह नहीं बात चल रही है तो खास करके जो अफिशल्स लोग हैं जो उनके बात है कठे होते हैं जब उनकी प्रॉलम आती है कोई जौब सर्वस में प्रॉलम आगी जब को ऐसी प्रॉलम आगी तब कठा होते हैं अधरवाइज नहीं है सो इसके जुरूरी है कि अगर लोग एक अंडर्स्टेंडिंग ले आए कि हां भाई है हमारा ऐसे नहीं चलेगा ठीक है कि हमाने अपने अपने लेवल पर अपने आपको ड्रॉल्प किया है एक स्टेट्रस पर वह स्टेट्रस कब तक आपके साथ चलेगा अल्टिमेली तो जौब से बार आना पड़ेगा और एक नॉर्मल लाइफ गुजार में पड़ेगी और उसके लिए तो जुरूरी है कि आप जितने कॉंटेक्स ज्यादा रखेंगे जितना ज्यादा आप बातें करेंगे उत्रही आप मिचूर होंगे और मिचूर होंगे आप बात करनी समझ अपना नंबर चैट बोक्स में डाल देना अजी मनिशा जी कैसे त्यारी कर रहा हो दिल्ली में बहुत बढ़िया आप देखना आके मैं आगया मैं चार-पांस दिन बाहर था तो दिनों में नजर आया ऐसा लग रहा है और क्या आप मैडम भी नहीं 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 मैडम रोज आती थी आपको बोलने का मोका नहीं दिया और आपने मेरे वगर सबसको साहना चाहिए है हाँ सार बस मैं यही कहने के लिए हैंडेस किया है कि 17 तारीक को 17 अक्टूबर संडे का दिन है और सभी दिल्ली और कि अपनी फैमिली के साथ अपने परिवार के साथ अपने और स्कूरिस्टे के साथ रिष्टेदारों के साथ और आपके जितने भी जान पचान के लोग हैं सभी को 17 तारीक पाने के लिए इन्विटेशन दे उनको इसे आगरे करें उनको पहें समझाएं कि पिकनिक का जो प्रोग्राम रखा है यह हम सब के मिलने जुलने के लिए रखा है और हमारे जो बच्चे हैं जो लोग डाउन में घर में रहकर अकेला फील कर रहे थे उन सबको एक कंपनी देने का काम किया कर रहे हैं ताकि उन्हें एक अच्छा महोल बाहर मिल सके और उनकी आपस में हमारे friendship हो सके बच्चे आपस में एक दूसरे को जान सके और हम परिवार भी दूसरे को जान सके उसके लिए विदा पिकनिक का जो आयो जिन किया है इसके लिए मुझे मैं सबी से कहना चाहूंग कि जो भी लाना चाहते हैं और इसमें कोई foundation नहीं है कि इसे परांधा लाना बढ़िया पक्वान लाना है अच्छे बढ़िया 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 कि लाईए और सब मिल जूलकर वहां पर हम लोग खाएंगे और विदा पिपल की बात करेंगे और अपना जैसा भी आप ल रही रिक्वैस्ट और थोड़ी सी में बात कहना चाहूंगी कि सभी लोग जब दूसरे की तरफ जब उठाते हैं ना कि बोट नहीं आता खलाना नहीं आता तो उसकी तरह भी तीन वापस जाते हैं कि तुम कि तुम दूसरे को उठा रहे तुम अकेले मैं बहुत सारे लोग दौसरे करें होगा तो कि अप्वार के साथ हैं बस्काइब करने के लिए अगर हमारे सो तो थो तो तो दोसों की संख्या हो जाती है तो जो तीन उंगली हमारी तरह पर वापस आते हैं तो हमारी तरह पिसारा करते हैं कि तुम ने कितना अपने घर से काम सुरू किया है पहले हमें अपने घर से ही काम सुरू करना पड़ेगा अपने घर के परिवार को अपने बच्चों को अपने पत्नी को अपनी बहन को अपन अपनी तरफ देखो पहले कि आपने कितना जोड़ा या आपने कितना काम किया है या आपने अपने परिवार को नहीं जोड़ा है तो आप दूसरों को कहते रहेंगे अधर पाइज शची बात है पड़ी बात पेशा के लेकिन शची बात है धन्यवाद थेंक्यू थेंक्यू मनिशा जी थेंक्यू सुधी राजी जो फस्ताइम जूड़ा तो एक बार बोल दो करें प्लीज इंट्रोडेक्शन करूँ दें पाफी लोग नहीं जूड़े हैं बीवी मुझे लाग रहा है जो भी नहीं साथी हैंड्रेज करें बाक्य हैंड्रेज सज्जन पाल इस अब है जो निपाट से हैं जी सभी को जैसे मिलान नमबुद्धाए मैं सवनिपाट से हूं अभी सुधिर राजी सी को मैं सुनुना था बड़े जाम से शुदिर जीन ने बड़ी अच्छी बात बदाए समिदान खत्रे में हैं हम भी मानते हैं और यह विदा प्यूपि कि मैं किसले साल रेट साथ से इनके साथ जुड़ा वाऊं इंटरनेट के थूँ और मुझे मोटिवेशन मिला कि मैं सबसे पहले दम को समझें दम में आऊं इनकी वीडियो से मुझे मोटिवेशन जो मिला उससे मैंने विपसना सीखने का पकामन बनाया और मैं अभी 22 अबर्तक का जो करनाल में साधना सीवर लगा था मैं आटेंड करके आऊं और मुझे लग रहा कि मैं अंदर से ट्रांस्पर्म होगा हूं है और जब तक हमारे नियुं मजबूत नहीं होगी हम संविधान के लिए पुछ निकर सकते साथ में अब पननी के लिए मजबूत करने के लिए में अना ही होगा नो च्था करना करके भी मतलब इसके लिए मोटिवेट किया और हम अपनी निव मजबूत कभी कर सकते हैं जब हम इखटे होंगे समन समाज में आएंगे और वीदा पीपिल जो संग है इसकी निव बहुत मजबूत है यह सारे सारा का सारा संग है ना वीपस्षीयों के हाथों में इसलिए इसक पर और इसके विकास पर जो यह मुद्दा लेके तरव रहा उसके मुझे कोई सकनी है उसमें उस चोटी सी कड़ी में एक चोटी सी कड़ी में बज़ूर गया हूं और मैं यह कह सकता हूं कि जो जो दम में आएगा वीपस्षना सीखेगा वो अपने आपको अपने लिए तो मजबूत करेगा ही राश्टर के लिए भी राश्टर की मजबूती के लिए भी एक चोटी सी का काम करेगा और उस मजबूत की तरह रहेगा वो कि कभी ही लेगी नहीं तो मेरा तो जी यही सब इसे निवेदन है कि जो जो अभी इस टाइम जुड़े हुए हैं और आगे कि विए आफना सब्सक्राइब मजबूत करोगा निवेदन करूंगा मेरी अपील रहेगा सबसे कि युनिट मजबूत होगी तो हम, सब मजबूत हूंगे हमारा राश्टर मजबूत होगा, हमारा संग मजबूत होगा ह। और मैं दोबारा फिर सुधिर जी का बड़ा आपऊ आ रही हूँ कभी मिलें नी कभी मिलें तो मैं जरूरूरं के दर संघ करूंगा लब आरती होँगा इसका लोक्तरि युई सिंग के जा शिंग जी का भी और बाकि सारा संग्ए मैं सारे स्माजता सुपर मुज़े मोटी मोटीवेशन के साथ साथ मुझे उस दिन आसर वात दी जा कि बitätenक्यों संधिराजी नहीं का था सुखत्रे में हम खत्रे में आ जिर जो पहले भी कि अगा हम तो सब्सक्राइब नमबर डाल देना है अगर मेरी आवाज सुन रहे हैं तो अपना पीच्चे दे गाउं से अनिता परिहार अन्म्यूट नहीं होड़ा सब्सक्राइब नेक्स्ट हैं रेज हैं काफी सारे हैं सम्राट अपीबोद अपीबो जी राम कलोरिया है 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 अलो है बोले बोले जी साल समराट ओपी ओप्रकास मवर्या वारानसी से अभी अभी सुधीर राजजीर ने बहुत सी बेहतरीन बात कही इस देश के जिसे हम पढ़ा लिखा लोग कहते हैं कि उनकी जरूवत संग को कम है वो आना नहीं चाहा रहे हैं इसलिए कि अभी तक वो अपने आपको बहुत सुरक्षित महसुस कर रहे आज उन्हें आद आया है कि बीदा पेपुल जैसा कोई संग मिल जाए यह वहां चलके कुर्सी मिल जाए कोई हाल का एक संसमन सुनाना चाह रहा हूं सर हमारे भगल में भदोही जिला है कि वहां के डियम साहब जो पाकी समाग से आते थे अभी जूर अपने वीडियो खोल जी जी सर तो वहां हम लोग उनकी साधी में कायद है तो वह डियम साहब अभी जुलाई में रिटायर्ड हुए हैं एक महिना बाद उन्हों ने कहा यार हम तो एक महिने बाद फिर से पासी हो जाएंगे तो हम लोगों ने क्या सर यही चीज़ अगर आपको पचीस साल पहले समझ में आ गई होती तो आज अपने आपको पासी नहीं आपके पीछे पूरा समाज आपको डियम साहब करता है और दूसरी चीज़ समाज के जो भी जिसे हम पढ़ा लिखा कह रहे हैं वो पढ़े लिखे लोगों की बात कभी भी अम्बेटकर साहब ने नहीं कहा अगर हमारे भारत में पढ़े लिखे लोग हमारे समाज के हुए होते मुझे बीदा पिपल ग्रूप बनाके आवाहन करने के जरूप न पढ़ती आज हम सुखी और समबन हालत में होते बावा साहब ने उन पढ़े लिखे लोगों के लिए इंजित किया था जब इन्होंने अंग्रेजों से कहा था कि भाई अभी आप कुछ दिन बाग चले जाओगे और मुशलमानों को आपने पाकिस्तान दे रखा है और अभी आने वाले समय में हमारी आजादी पूरी नहीं हुई आप हिंदू के हाथ में ये भारत की बाग दोर देके जा रहे हैं तो हम लोगों का क्या होगा हमारी समाज का क्या होगा तब उस समय अंग्रेजों ने कहा था कि भाई एक अमबेट कर पूरे भारत की तग्दीर बदलने के लिए काफी है मैं आपको बीस अमबेट कर देना चाहता हूँ और अमबेट कर साहम ने बीस लोगों को भेज के लंदन पढ़ने के लिए भेजा था जिसमें से एक ब्यक्ति वापस लौट के आया है क्यार नाराण जिनके रहते जब तक वो थे राश्पती के कुर्सी बैठे बहुत सारी चीजों को अनुन सुधार किया तो जो भी अपने को आज भी इस बीदा पीपल के मंस पे बैठा हुआ हो या अभी यहां सामिल हो अगर वो अपने आपको पढ़ा लिखा समझ रहा है तो काम में लगे बीदा पीपल के मिशन को पूरा करे भारत के कोने कोने में अगर पढ़ा लिखा समझ रहा हो तो बखिया तो पढ़े लिखे लोगों की संख्या बहुत ज़्यादा है इस देश में जो अभी उनको समझ में आ रहा जैशा की सुभीर सर्व ने बटाया उन लोगों को हमारी जरूरत है इसलिए मुझे याद कर रहे हैं उसर बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे कि कभी भी आज के बरतमान पढ़े लिखे लोगों के बारे में बाबा सहाब ने कभी इंगित नहीं किया और जब ये लोग अगर आज भी अगर पढ़े लिखे लोग बाबा सहाब के बातों को समझ पाए होते लिखे पढ़े होते तो ये चीजे नहीं हो नहीं आज इस सिती हम लोगों के सामने होती तो जो भी अपने आपको लिखा पढ़ा पढ़ा लिखा समझ रहा है तो इस सिती को समझे और अपने आने वाली पीठी के बारे में समझे सम्मिधान के बारे में समझे जिसकी वज़े से हम स्कूल का गेट भी डाक पाए वो सम्मिधान की वज़े से है बीएम और कलेक्टर और लिखा पढ़ा होने की बात तो दूर की बात थी हम स्कूल का दर्वाजा देख भाइस नहीं है उसकी देन समिधान है और वो तो आज के इस मन्स पर जितने लोग पढ़े लिखे लोग हैं और उनका संपर्क भी पढ़े लिखे लोगों से इस मन्स से जाके बीदा पिपोल इसे मन्स से वापस जाके अपने संही साथियों में जो भी पढ़े लिखे लोग हैं अपने पढ़े लिखे साथियों को बताएं जैभीम नमगुद्धाइब्र सिज्मा ही करना चाह रहे थे कि एक मिट मैं इस टाइम है और अनिता गवी गवैल है साइड वो जुड़े है क्या कि दस से गयारां को एंक्रिंग करनी थी कि सुमेर हर्याना से और अनिता गवी पाराश्ट्रा से और अर्चना गोत्म से जुड़े हैं कंचन वी और अर्चना गोत्म मैसेज भी वेज़े थे चम ठीक है लगनुसा लगनुसा अनुन बहुत जुड़ी हुए है उनसे प्लानी जेए पर फिस लगनुसे एक मिनिट लेते हैं राम कलोरिया जी पहले मैं सभी का आवारी हूँ और जैसे कि आज का दिन जो विशेश है कि भाबा साब ने 1935 में आज के दिन ही ये का था कि मैं हिंदू धरम में पैदा हुआ हूँ लेकिन हिंदू धरम में नहीं मरूँगा तो हमारे लिए आज का विशेश दिन भी है और आज की दिन मैं हलाकी एक बात कहना चाहूँगा कि सत्य प्रकास परिहार जी कि जो दबी हुआ दबा हुआ दर राज जो सामने आया कि मैं सुपरेटेंडिंग इंजिनियर ये पदपे होते हुए भी और हरियाना में या आप मान भी सकते हैं सभी आप पड़े लिखे हैं कि वो PB4 में आते हैं और एक की ही बहुत ही एक जो ह जगाओ और इतनी हकीकत मरलब उन्होंने आज अपने दिल का दर्द बताया है कि अगर हम सब लोग मिल जाएं एक हाईर लेवल के ओपसर को क्योंकि हाईर लेवल ओपिस में होते हैं लेकिन जो समाज में होते हैं हमें सब को जगाना है मैं बहुत हावारी हूं परिवार साह सब्सक्राइब का और जो आपने जो दर्द जो अपना व्यक्त किया है हम चाहेंगे कि यह सभी के दिल में जगना चाहिए और मैं आपको मैं बहुत-बहुत साथ दवाद देता हूं और मैं जादान समय ना लेते हुए जबी को जैबीम नमों गुए थैंक्यू थैंक्यू क सुद्धार में सब्सक्राइब है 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 जैसे कि नैट और प्रॉब्लम भी चल रही थी कि मैं हिंदु धर्म में पैदा जरूर हुआ हूँ, लेकिन मैं हिंदु धर्म में मरूगा नहीं, हिंदु धर्म में पैदा हुआ था, यह मेरे बस की बात नहीं थी, लेकिन मरूगा नहीं, यह मेरे बस में है, तो इसी तरीके से सभी को आज सभत लेनी है, कि मुझे क्या करना किस तरीके से करना है अज संधान के लिए एपने लिए और अपने बचाओं के लिए कि आगे काम करना है और आज सभी सभव घानड करें और मैं इतना नहीं इच्छे से बोल पाती हूँ और जो भी विवाई में श्टेक वते हैं तो उसको माफ करने की कोशिस कहते हैं लेकिन जब तक हम बोलेंगे नहीं तो सीखेंगे कैसे इसलिए हम बोलते रहते हैं अब लगे रहों चीव बात है नेक्स्ट गुल्शन हेलो और अभी कहना कुछ है अनु अवाज बंद होगी आपकी अब गुल्शन प्रॉब्लम चल रही है हाँ हाँ वो आवाज बंद होगी थी न कोई बात नहीं है गुल्शन कर विजेंदर सिंग जी लुग्याना से गुल्शन बोलें आप उनके आवाज आनी रहे हैं नेट की प्रॉब्लम है माइक माइक अन्म्यूट करें हैं जय भी नमुद्द है सर अभी को परियार साथ के पास और पिछले पांच शा मैने से मीटिंग सर्टेंड कर रहा हूं मैं और मेरा यह माना है सर के हम मैं जरूर जीतेंगे सर जीतेंगे और जरूर जीतेंगे मेरे तो यह बाद्ध है जाले धिक्यूर शाथिए जाइब भी कुछ नमुद्द है जाह सविदां सर अभी कुछ शात्ति है के रहें कि हम खत्रे में अमारा सविदान कगत्रे में नहीं है तो हमें जो राइट्स मिल रहे हैं वो कौन देर हैं सवीधान जब याने की खत्रे में होगा तो ही तो याने की समाज खत्रे में होगा जो हमारे याने की नेता लोग है जो पार्लियामेंट में बैठते हैं विदान सबाहों में बैठते हैं वो ऐसे कानूर बनाते हैं जो हमारे समाज के लिए बेनिफीशल नहीं होते हैं और दू कुछ पढ़ते हैं परन्तु हम इस ग्रुप में याने कि कई बार 200 बंदे जुर जाते हैं कभी 500 बंदे जुर जाते हैं और आज भी यानिकी 100 से उपर हैं क्या हम अपने समाज को काश्टलेस सोसाइटी की तरफ बढा रहे हैं क्या हम अपने बच्चों को सारे बुद्धी जी सब्सक्राइब करने से मैंने इस ग्रुप में अपने बेटे जाते हैं कि अपने सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब करता हूं और मैं आपको मैसी देना चाहता हूं कोई यहने की जाती बंदन नहीं है और मैं अपने अपने से शरुवाट करना चाहता हूं और मैं अल्रेडी कर चुके हूं यह मैं आपको मैसी देना चाहता हूं जितने भी सत्थी हैं तो वह भी प्लीज अपने याने के घसे सरुवात करें क्योंकि हम ब्रामनवाद को कोश्टे आते हैं तो हमारे में ही सबसे ज्यादा जातिवार समाया हुआ है तैंक्यू जैभीम नमो बुद्धा एंक्यू थैंक्यू विजेंदर जी वैसे आपको कैसे आपको क्या लग रहा है आप जो बात कहरे हो जाओ यहां वीदा पीपल इतने सारे जोब्धिवी लोग है और उनको यह स्थरुवात करनी चाहिए सब मानने वाले लोग है जो आपके मत सोचे नहीं मैं तो समाज की तरह यह जो बाबा साभ का सपना था है क्यू प्रियंदर जी ईसलिए हैं कि लोग समिधान को बनाते हैं और बावा साब ने कहीं नहीं लिखा कि सम्धान सभा से सम्धान है उन्होंने लिखाा है वीदा पीपल से सम्धान है इसने स्रुवा तु निबिल्कुल ठीक और वीदा पीपल चाहे तो दूसा सम्धान इंबरा सकते हैं इसको मौटिफाइभी कर सकते हैं और जो इसमें आमेंडमेंट हुई य reasonably लोगों का होता है तो क्या है कि जब लोग खत्रे में हैं तब समधिदान खत्रे में आता है क्योंकि कि लोगों ने समिधान बनाया है समिधान खत्रे में आने से लोग खत्रे में नहीं आते लोगों के खत्रे में आने से समिधान खत्रे में आता हमारे अधिकार चलेगे इसलिए हम कहते हैं कि समिधान खत्रे में जब देढ़न में कि और से तस लिकार रहे हैं कि लोगों को यह असस हो जाए 벼ाई इंके बच्चे खत्रे मैं भास कर् Gloria कर Prक करें हैं आपके जो अधिकार आपके बच्चे है वो खत्रे में हैं या नहीं सब्सक्राइब कर दो हमारे कानों में सब्सक्राइब हमारे लोगों की समझ नहीं है कौन सा सब्सक्राइब सब्सक्राइब करना नहीं आपकी बात मान लिए ऐसा रहा रटा हुआ सब बहुत मुश्ची से निकलता है हम उसी को ट्री करना है वर्द्य बढ़रतिहां जाता दिमाख में वो दिकलता नहीं हमारे लोग व naar पर. आप आप अ इस आवाज नहीं आरे कि मतलब उनको क्या प्ता कि सरे ट्रहां और हम खत्रें वह यह बात पर चार मतलब यह है सड्रान कटरें में वह के खत्रें में तुरा देश और हमसे ही बना हैं आप बात करो गाहीं बिल्खुल बिल्कुल वाण जब हम यह कहते हैं कि देश खत्रे में हैं तो दोनों में कौन सी बाट ज्यादा हमें अपील करती है अब बाबा साब को छोड़ा आप अपनी बता हो नहीं अगर आप बाबा साब करना है कौन सा ज्यादा पीलिंग है अगर समाज खत्रे में हैं अपने बच्चे को देते हैं नहीं बच्चों से इस समाज बनता है साब बैबा साब ने बच्चों को नहीं दिया लोगों कहिए कि हो जाएं क्योंकि सब लोग अलग अलग है आप धंका काम चिलाते धं भी अलगलग अलग है बआवक हैं वहिं माते हैं इसलिए सब को इखटा करते हैं अब भावा साब ने बच्चों सब्सक्राइब यह नहीं अब यह नहीं आपपने बच्चों को प्रेफरेंस नहीं तो हमारे बच्चों के लिए अपने बच्चे क्या रर हमारे बच्चे साँ के लिए हमारे हमारे साब खरते आप कि आप के बच्चों के लिए बाव साथ ठ Argum baixo ने बचाओगे हमेश अपने बच्चों के साथ आप बच्चों को प्रिफरेंस दिती हैं विल्कुर बिल्कुर नहीं सर्व ने यही तो कहा था कि मेरी बच्चे जहां हैं हुआ चले जाएं आने वाली पीड़ी मेरे आने वाले बच्चे खत्रे में नहीं प्रिक्चे दे सकते हैं हैं प्रिक्चर आजे तूब मैं इसाि मनल ने सर आने वाली दिटीकोई तो अंब स्रटे के लिए उन्होंने अपने बच्चों के लिए व हम उतके जान नहीं आ रहा है हम और हम और हमारी आने पाड़ि आने वाली पीड़ी ही तो उनके बच्चे हैं उनका ही तो भविस्ट सुरक्षित करने के लिए कहा था उन्होंने जी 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 चलो आगे बढ़ते हैं तुटनलान जी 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 नमो बुद्धा जेविम सर मैं मेरी बात रख रहा हूं दो में पड़े लिकों की बात हो रही है तो हमारा जो सम पड़े लिके नहीं है पड़े हैं किसी की बात को लिए नौकरी लग लिए वो लिखे पड़े होता है पड़े लिके लिए वह लिखे लिए ओनी दो सबसे पहले तो उन्हीं की सुप्रेमेशी जाएगी ना और जो विचारा जो बिल्कुल नीचले पायदान पर उसको खोनों को क्या है वो तो वैसी खोक उसके पास कुछ है नहीं कुछ जो खोएंगे तो वो ही खोएंगे अपनी सुप्रेमेशी वीरोप्रेसी है इसलिए हमको सब करना चाहिए चाहिए कोई भी होगो सब बीदा सब्सक्राइब करना चाहिए कि हमारे सब्सक्राइब करें कि अब वो नेंकारी जो नेंकारी है सब्सक्राइब करना चाहिए और मीटिंग में अपना हैंड़ेस करें भी फिलाल रोज उपस्ति दें ग्यांदास कर दिया जी को बुलाओं सब्सक्राइब करें अप्रक्राइब करें अच्छा कार इनका है अच्छी होगे हमें इस इस तो महाला है रंदवा साथ अच्छी आप आए प्लीज अच्छी आगे कनोजीया नि ज्यांदा साथ तो तहले वी जुदें रहाएं जी सर बस मुझे बहुत जादे तो नहीं कहना है इतना ही कहना है कि अभी तो मैं थोड़ा अध्यान कर रहा हूं सर जी बहुत हमारे पास अनुभो की कमी है प्रयास कर रहा हूं एक आध हपते के अंदर हम जैसा आप चाहरे हैं वैसा काम करना शुरू कर देंगे तो दीदा पीपूल में हमें एजुकेट करने का आउसर मिलता है खुद एजुकेट होते हैं और जब एजुकेट हो जाएंगे तभी दूसरे को एजुकेट कर पाएं कर दो एजुकेट कर दो एजुकेट होते हैं कर्दकेट before दो कर दो एजुकेट कर दो एजुकेट हैं Allah कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो झाल